हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप सभी? मैं अखिल रॉय आप सभी का स्वागत करता हूं इस अमेजिंग यूट्यूब चैनल Defence Wallah पर, जहां पर हम लोग लेकर आए हैं एनडीए का Crash Course SHAKTI 2.0। आज हम लोग मैथ्स के लेक्चर के अंदर जानेंगे क्या होते हैं relations और Relation से किस तरीके के कॉन्सेप्ट्स पर सवाल पूछे जाते हैं, और सारे कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करने के बाद हम लोग करेंगे पूरे सेशन के अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का पूरा ब्यौरा। सो, यहां पर आप लोगों को जानने को मिलेगा कि relations को कैसे समझना है, कितने प्रकार के relations होते हैं और उन Relation से किन किन तरह के सवाल बनाए जाते हैं, वो सारी चीजें आज हम करेंगे बेटा, है ना। तो इसी के साथ आप लोगों को ये बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना है, because सेट थ्योरी को समझने के बाद हम लोग relations के अंदर एंटर करते हैं और relations में से सर दो से तीन सवाल आते हैं, तो वेटेज तो बहुत है, वेटेज काफी है सर, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। Relations का कॉन्सेप्ट तैयार रहेगा तो कहीं ना कहीं फंक्शंस में हमें मदद मिलेगी। Relations और फंक्शंस के आपस में जो रिले, आपस में काफी सारी कॉमन सारी चीजें जो होती हैं वो दोनों काफी हद तक सिमिलर रहेंगी, लेकिन जो डिफरेंस रहेगा वो तो हम समझेंगे ही। लेकिन Relations अपने आप में दो से तीन सवाल पूछेगा तो सर क्या अपन जवाब देगा? बिल्कुल जवाब देगा बेटा, बिल्कुल जवाब देगा। इसीलिए तो आए हैं यहां पर, इसीलिए तो सीख रहे हैं। Crash Course क्या है बेटा? Crash Course ये है कि अगर आप लोगों ने आप लोगों ने जागने में देरी करी है, अगर आपको अभी ख्याल आ रहा है कि सर एनडीए की पढ़ाई मैं आज से शुरू कर रहा हूं, तो मैं फिर बता रहा हूं बेटा, देर नहीं हुई है, बस आज ये फोर्थ लेक्चर है, यानी इससे पहले तीन लेक्चर जा चुके हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है कि बहुत ज्यादा देर हुई है। आप कैसे ना कैसे करके वो तीन लेक्चर्स पढ़ें। साथ ही यहां पर आज से कंटिन्यू शुरू हो जाएं कि सर पूरा कोर्स करवाने वाले हैं, यानी मैं एनडीए पार करवा के रहूंगा। ये मेरी मेरी इच्छा है कि मैं इस बार ये इच्छा शक्ति लेकर आया हूं कि भैया मैं पूरा का पूरा कोर्स करवाऊंगा, बच्चा कहीं भी ना जाए, यहीं आए और अपना पूरा का पूरा ध्यान लगाकर अपने सारे सपनों को साकार करें। यहां हम लोग उस हिसाब से चलेंगे कि एक एवरेज बच्चा भी एनडीए एग्जाम को अगर ईमानदारी से पढ़े तो क्लियर कर जाए इस Crash Course की मदद से। और अगर किसी बच्चे को रिवीजन करना है, वो पहले से प्रिपेयर्ड है, तैयार है, उसके सारे कॉन्सेप्ट बिल्ड हैं, तो भाई रिवीजन के लिए इससे बेहतर और क्या हो सकता है। केवल दो घंटे वन शॉट लेक्चर जिसके अंदर हम लोग सारे कॉन्सेप्ट भी पढ़ेंगे और सवालों को भी देखेंगे कि कैसे हर एक सवाल को कूटा जाना है। तो चलें इसी बात पे शुरुआत करते हैं आज हम relations का, और देखते हैं relations के अंदर हम लोग क्या-क्या पढ़ते हुए कौन-कौन सी चीजें लिंक टू लिंक जोड़ते जोड़ते हम सारी चीजों को समझेंगे और बहुत ही मजेदार तरीके से, यकीनन मैं बहुत मजेदार तरीके से आप लोगों को आज Relation समझाऊंगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। भाई सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि हम लोग Cartesian Product को जानेंगे कि सर Cartesian Product क्या होता है, क्योंकि Cartesian Product से ही तो हम लोग आगे बढ़ेंगे ना सर।
Cartesian Product से ही बढ़ेंगे। सो Cartesian Product को जानने के बाद हम लोग जानेंगे कि सर Cartesian Product का इस्तेमाल कैसे होता है रिलेशंस बनाने के लिए। सो relations जानेंगे और relations के साथ उसके टाइप्स के बारे में भी बात करेंगे, है ना। एंड then उसके बाद हम लोग इनवर्स Relation के बारे में बात करेंगे और Composition of Relation की बात करेंगे, जहां से इक्का दुक्का सवाल सर पूछ लिया जाता है। कैसा इक्का दुक्का सवाल पूछ लिया जाता है, तो करना तो ये भी पड़ेगा। लेकिन ऊपर वाला जो है बेटा Cartesian Product और टाइप्स ऑफ Relation, इनमें से बार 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 लगातार सवाल आते हैं, तो इसके लिए तैयार रहिए। वेटेज अच्छा है, दो से तीन सवाल कंफर्म पूछे जाएंगे। तो भाई मैं तो बिल्कुल तैयार नहीं हूं सर दो से तीन सवाल छोड़ने के लिए, आप तैयार हो क्या, है ना? अगर आप तैयार हो तो आप स्किप कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं एक एक मार्क्स सर मेरा सिलेक्शन रोक सकता है, तो बेटा हर एक जंग को जीतना है, हर एक जो भी चुनौती आपके सामने आएगी वो चुनौती पार करके ही तो बेटा मंजिल मिलेगा। और अगर आपको लगता है कि सर मैं अगर किसी चुनौती से डर के अगर साइड से निकल जाऊं, मैं चैप्टर ही छोड़ दूं, मैं कॉन्सेप्ट ही छोड़ दूं, तो मुझे सिर्फ एक बात बताओ मेरे दोस्त, एक बात बताओ कि क्या ऐसे कमजोर दिल वाले, ऐसे कमजोर इच्छा शक्ति वाले बच्चों को क्या इंडियन आर्मी में जगह मिलनी चाहिए? इंडियन आर्मी देश की इतनी इंपॉर्टेंट, जैसे मान लीजिए ग्रुप है जिसे हम कहेंगे कि यहां पर सर्वश्रेष्ठ लोगों की भर्ती की जानी चाहिए, क्या सिर्फ इतने छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट से डर जाने वाले बच्चों को सही में, सही में जगह मिलनी चाहिए? और अगर आप मेरे साथ हां बोलते हो तो बेटा सोच लो, ना बोलो बेटा, ना बोलो, नहीं मिलनी चाहिए, क्योंकि सर हम जानते हैं इंडियन आर्मी सबसे ज्यादा मजबूत होनी चाहिए, तो यहां पर फिजिकली हो, मेंटली हो, साइकोलॉजिकली हो या फिर इमोशनली हो, हर तरीके से हमें फिट बंदा ही चाहिए। अब चाहे वो मैथमेटिक्स का ज्ञान ही क्यों ना हो, हर चीज बेटा क्यों लिया जा रहा है टेस्ट आप लोगों का, ताकि आप लोग हर तरह के सिचुएशन के लिए, वर्स्ट से वर्स्ट सिचुएशन के लिए तैयार हो सको। इसीलिए तो इतना मुश्किल टफ एग्जाम रखा गया है कि सबसे पहले इनका मेंटल टेस्ट तो ले लिया जाए कि क्या ये मेंटली प्रिपेयर्ड हैं, फिर उसके बाद हम लोग इनका फिजिकल देखेंगे, फिजिकल एंड्योरेंस क्या है, इमोशनल बैलेंस क्या है, क्या नहीं है। तो पहला चरण बेटा ईमानदारी से पार करना होगा, है ना। बढ़िया, चले चलते हैं सर। Cartesian Product क्या होता है सर? Cartesian Product क्या होता है? Cartesian Product को हिंदी में कहते हैं कार्तीय गुणन। कार्तीय गुणन में क्या होता है सर, दो सेट होते हैं, उन दोनों सेट में हम लोग एक सेट के एलिमेंट को दूसरे सेट के साथ मैपिंग करते हैं। मैपिंग सर, मैपिंग क्या होता है, जरा इधर देख लेते हैं मेरा बच्चा, इधर देख लेते हैं। मान लीजिए कि हमारे पास ये दो सेट हैं, इसका नाम मैं सेट ए रख देता हूं, इसका नाम मैं सेट बी रख देता हूं। सेट ए के अंदर एलिमेंट्स है बेटा वन टू थ्री फोर, है ना। क्या एलिमेंट्स है sir? One two three four. Sir set B के अंदर तीन एलिमेंट्स मैं ले लेता हूं, छोटा एग्जांपल रखने के लिए ए बी और सी रख देता हूं। तो मैपिंग क्या होती है सर? मैपिंग होती है कि जब मैं एक एलिमेंट को दूसरे एलिमेंट के साथ रिलेट करूंगा। जैसे सर अगर मैंने ए को वन को ए के साथ किया, फिर मैंने सर वन को बी के साथ भी किया, फिर मैंने वन को सी के साथ भी किया, तो इस तरीके से जब आप मैपिंग करोगे तो इसको क्या लिखते हैं? इसे हम लोग लिखते हैं कि सर अगर मैं यहां पर ए क्रॉस बी लिखना चाहता हूं तो हमारे पास कौन-कौन से एलिमेंट्स आएंगे? यहां जगह है क्या कहीं पे? सर जगह तो नहीं दिख रही है, तो मैं एक फ्लैट पेज ले लेता हूं, ब्लैंक पेज ले लेता हूं कि सर हमने क्या किया, हमने वन को ए के साथ मैप किया, वन को बी के साथ मैप किया, वन को सी के साथ मैप किया। सिमिलरली सर हम लोग आगे चलेंगे तो टू को ए के साथ मैप करेंगे, टू को बी के साथ मैप करेंगे, टू को सी के साथ मैप करेंगे। सिमिलरली थ्री को ए के साथ करेंगे, थ्री को बी के साथ करेंगे, थ्री को सी के साथ करेंगे। सर फोर को भी ए के साथ करेंगे, फोर को भी बी के साथ करेंगे और फोर को भी सी के साथ करेंगे, है ना। तो यहां पर हमारे पास जो एलिमेंट्स का सेट बन जाएगा वो क्या बन जाएगा sir? One A one B one C, ठीक है, then two A two B two C, ठीक है, then three A three B three C, three A three B three C, and then उसके बाद sir last four A four B four C. Yes sir, ये सारे के सारे एलिमेंट जो हमने मैपिंग करे बेटा, इन सब का अगर मैं एक सेट बना देता हूं, क्या बना देता हूं? सेट बना देता हूं, तो इस तरीके से हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं सर ए क्रॉस बी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? ए क्रॉस बी बोलते हैं। सर बी क्रॉस ए क्या होगा? बी क्रॉस ए क्या होगा? बी क्रॉस ए निकाल सकते हैं क्या? यस बेटा, बी क्रॉस ए भी निकाल सकते हैं। जरा देखें बी क्रॉस ए में मुझे क्या करना होगा। मैं यहाँ पे सारी चीजों को पहले इरेज कर देता हूं, देन आप लोग बड़े आराम से समझ पाएंगे। ठीक, अब मैं बी क्रॉस ए अगर निकालना चाहता हूं, कुछ गड़बड़ हो गया? यस, क्या गड़बड़ हो गया सर? बी क्रॉस ए निकालना चाहते हैं तो हम लोग क्या करेंगे सर, हम लोग बी सेट को इधर लिखेंगे, ए सेट को इधर लिखेंगे, और बी के अंदर एलिमेंट सर ए बी और सी थे, ए ए सेट के अंदर एलिमेंट्स क्या थे? वन टू थ्री फोर थे। अब मैं अगर बी से ए की मैपिंग करना चाहता हूं या फिर क्रॉस प्रोडक्ट निकालना चाहता हूं तो ए वन के साथ मैप होगा, ए टू के साथ होगा, ए थ्री के साथ होगा, ए फोर के साथ होगा, बी वन के साथ होगा, बी टू के साथ भी होगा, बी थ्री के साथ भी होगा, सी वन के साथ होगा, सी टू के साथ होगा, सी थ्री के साथ होगा एंड सी फोर के साथ भी होगा। ये मैपिंग हो गया है ना। तो सर अब अगर मैं इनको लिखने की कोशिश करूं तो कैसे लिखूंगा? हमने कहा सर ए वन के साथ होगा, ए टू के साथ होगा, ए थ्री के साथ भी होगा। सिमिलरली बी वन हो जाएगा, बी टू हो जाएगा, बी थ्री हो जाएगा।
सिमिलरली सर सी वन हो जाएगा। अच्छा फोर वाले तो लिखे ही नहीं ना सर आपने, फोर वाले भी तो आएंगे। ए फोर हो जाएगा सर, फिर बी वन हो जाएगा, बी टू हो जाएगा, बी थ्री हो जाएगा और बी फोर भी हो जाएगा, है ना sir. C one, C two, C three भी होंगे क्या? सी वन भी होगा, सी टू भी होगा, सी थ्री भी होगा और सी फोर भी होगा। तो यहां से हम लोगों ने पूरा का पूरा कौन सा सेट बना लिया सर? ये जो सेट हमारे पास बना मेरे दोस्त, ये बना बी से ए का क्रॉस बना। अब बहुत सारे बच्चों को ना एक खास तरीके का दिक्कत रहता है, वो क्या कि सर क्या ये दोनों सेट बराबर हैं या नहीं है क्या? और दूसरा सवाल ये कि सर क्या ये वाला एलिमेंट और ये वाला एलिमेंट सेम है या डिफरेंट है? ये चीज बहुत सारे बच्चों को बार-बार तंग करता है, लेकिन यकीनन आज मैं ये आपके मन से बिल्कुल पोछा लगा दूंगा, ठीक है, डोमेक्स वाली सफाई एकदम साफ कि ये डाउट रहेगा ही नहीं जिंदगी में। बेटा देखो, ये जो पॉइंट्स अगर आप देख रहे हो ना, ये जो भी बने हैं इनको हम लोग ऑर्डर्ड पेयर्स बोलते हैं। और ये ऑर्डर्ड पेयर्स और कुछ नहीं, ये हमें टू डायमेंशन ज्योमेट्री के अंदर एंटर करवाता है। टू डायमेंशन ज्योमेट्री के अंदर एंटर करवाने का मतलब बेटा क्या, क्या आप लोग जानते हो, क्या आप लोग जानते हो कि सर इसको हम लोग कार्टेशियन प्लेन बोलते हैं? हाँ सर बोलते हैं, कार्टेशियन प्लेन बोलते हैं, जिसमें ये हमारे पास एक्स एक्सिस होता है, ये हमारे पास वाई एक्सिस होता है, ये हमारे पास ओरिजिन होता है। होता है कि नहीं होता है ना? यस। तो अगर मैं एक प्लॉटिंग यहां पर वन पे करूं और एक प्लॉटिंग यहां पर टू पर करूं तो ये वाला पॉइंट कौन सा होता है सर? ये वाला पॉइंट हो जाता है वन कॉमा टू हो जाता है सर। इसी तरीके से एक प्लॉटिंग टू पर करूं और एक प्लॉटिंग वन पर करूं तो ये वाला पॉइंट क्या हो जाता है सर? ये वाला पॉइंट हमारा टू कॉमा वन हो जाता है। तो मुझे बताइए मेरे दोस्त, मुझे बताइए कि क्या ये दोनों पॉइंट सेम है? नहीं है ना, ये दोनों पॉइंट सेम नहीं है। और अगर ये दोनों पॉइंट सेम नहीं है तो हम लोग ये कहेंगे कि सर, सर वन टू और टू वन ये दोनों ऑर्डर्ड पेयर्ड भी सेम नहीं है, ये दोनों ऑर्डर्ड पेयर्ड भी सेम नहीं है क्योंकि सर ग्राफ में इन दोनों का लोकेशन अलग-अलग है। तो हम ये कहेंगे कि सर इसका मतलब ये हुआ कि वन कॉमा ए जो है वो एक्चुअली ए कॉमा वन के बराबर नहीं होता है, ठीक है, नहीं होता है। इन जनरल ये बराबर नहीं होते हैं क्योंकि ग्राफिकली सर ये अलग-अलग पॉइंट पर आ रहे होंगे, ऑब्वियस सी बात है, सेम थोड़ी ना बोल देंगे। तो मेरे ख्याल से मुद्दा आप लोगों को समझ में आ गया है कि ये सर ये दोनों पॉइंट सेम नहीं है, क्योंकि सर ये दोनों पॉइंट सेम नहीं है तो इसके कोई भी एलिमेंट, इसका कोई भी एलिमेंट ऊपर वाले का नीचे वाले से सेम नहीं है। सर अगर सेम नहीं है तो क्या मैं ये बात बोल सकता हूं, क्या मैं ये बात बोल सकता हूं कि सर रिजल्ट में कि ए क्रॉस बी जो है वो हमारे पास बी क्रॉस ए के बराबर नहीं होता है, है ना? तो हम लोग इस रिजल्ट को क्या बोलेंगे सर? Not commutative.
क्या बोलेंगे मेरा बच्चा? नॉट कम्यूटेटिव बोलेंगे कि सर कम्यूटेटिव नहीं होता है, नहीं होता है, नॉट कम्यूटेटिव। अब दूसरी चीज इसमें से नोट डाउन करो सर। दूसरी चीज ये कि हम लोगों ने ए सेट कौन सा बनाया था सर? ए सेट बनाया था वन टू थ्री फोर से बनाया था। सर बी सेट किससे बनाया था? बी सेट हम लोगों ने A comma B comma C से बनाया था। इसमें से अगर मैं इंफॉर्मेशन लिखूं तो एन ए कितने पास है बेटा? कार्डिनलिटी हमारे पास चार है, बी की कार्डिनलिटी कितनी है सर? तीन है, है ना। तो अगर मैं नोटिस करूं सर इसके अंदर कितने एलिमेंट्स आ रहे हैं? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, सर बारह एलिमेंट्स आ रहे हैं, है ना। ठीक है, बारह एलिमेंट्स आ रहे हैं। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि sir N of A cross B जो है वो actually N of A multiply N of B के बराबर आ रहा है? अरे हाँ सर, चार इंटू तीन बारह होता तो है। फिर आप नोट करोगे कि सर इसमें भी तो बारह एलिमेंट्स है ना, अगर इसमें भी बारह एलिमेंट्स है तो इसका मतलब sir N of B cross A यानी Cartesian product of B cross A में भी कितने एलिमेंट्स होंगे सर? सेम एलिमेंट्स होंगे, जितने ए क्रॉस बी में थे उतने ही बी क्रॉस ए में होंगे। और उसको निकालने के लिए फार्मूला कौन सा लगाएंगे मेरा बच्चा? फार्मूला लगाएंगे हम लोग N A multiply N B का। क्या लगाएंगे? N A multiply N B का फॉर्मूला यहां पर लगकर आता है। सो मेरे ख्याल से Cartesian Product निकालना सभी को आ गया है। अब देखो बेटा, जब आप दो सेट्स का मतलब Cartesian Product करते हो, क्रॉस प्रोडक्ट करते हो, तो दो सेट्स की वजह से हमारे पास आते हैं टू डायमेंशन के पॉइंट्स। टू डायमेंशन जिसमें एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस होता है, इनके पॉइंट्स आते हैं। लेकिन क्या हो कि अगर मैं तीन सेट्स का Cartesian Product करूं, हैं तीन सेट्स का भी होता है? हाँ जी होता है, बिल्कुल होता है। करके बताऊं, करके बताऊं क्या? अभी बताता हूं। देखो सर ए और बी तो हमने ले लिए हैं, ए और बी तो ले लिए, एक सी और ले लेते हैं। तो एक काम करते हैं हम लोग, छोटा एग्जाम, थोड़ा एग्जाम्पल को ना छोटा कर देते हैं, एग्जाम्पल को छोटा करते हैं सर। छोटा करने पर जरा ध्यान दीजिएगा मेरे दोस्त, छोटा करने पर ध्यान दीजिएगा। हम लोगों ने कहा सर ए सेट जो है उसके अंदर one comma two comma three ले लेते हैं, बी सेट के अंदर हम लोग ले लेते हैं सर ए कॉमा बी ले लेते हैं, और सी सेट के अंदर हम लोग ले लेते हैं सर ए की एलिमेंट दैट इज जेड ले लेते हैं। ठीक है, तो मैं अगर आपसे ये कहूं मेरे दोस्त, मैं अगर आपसे ये कहूं कि मुझे ए क्रॉस बी निकालना है तो कितनी देर लगेगी आप लोगों को बनाने में? आप कहोगे सर वन को ए के साथ लिख दो, वन को ए के साथ, एक बार वन को बी के साथ लिख दो, एक बार टू को ए के साथ लिख दो, एक बार टू को बी के साथ लिख दो, एक बार थ्री को ए के साथ लिख दो, और एक बार सर थ्री को बी के साथ लिख दो, लिख दो भाई लिख दो, है ना। फिर फिर सर अगर मैं ये कहूं कि मुझे A cross B cross C चाहिए sir, A cross B cross C चाहिए, तो अब सर ये ए क्रॉस बी सेट है, ए क्रॉस बी का क्रॉस प्रोडक्ट आपको सी के साथ करना है तो आप कहोगे सर इसका सबसे पहला एलिमेंट कौन है? वन ए। वन ए को किसके साथ लिखोगे बेटा? जेड के साथ लिखोगे तो हमारा पॉइंट क्या बन जाएगा बच्चे इस बार? हमारा जो ऑर्डर्ड पेयर होगा वो वन ए जेड हो जाएगा। फिर कौन है सर? वन बी है। वन बी को जेड के साथ लिखोगे तो ये वन बी जेड बन जाएगा। फिर हमारे पास क्या है बेटा? टू ए जेड आ जाएगा, है ना। फिर हमारे पास टू बी जेड भी आ जाएगा। फिर हमारे पास थ्री सी जेड भी आ जाएगा सर, थ्री ए जेड भी आ जाएगा। और नेक्स्ट हमारे पास कितना आ जाएगा सर? थ्री बी जेड भी आ जाएगा। तो this will be the A cross B cross C. Sir इसमें ध्यान देने वाली बात क्या है कि अब जो मेरे पास पॉइंट्स आ रहे हैं, अब कौन से पॉइंट्स आ रहे हैं वो सर देखो ध्यान से थ्री डायमेंशन पॉइंट्स हैं। थ्री डायमेंशन यानी इसमें एक्स एक्सिस भी है, वाई एक्सिस भी है और जेड एक्सिस भी है, है ना। तीन पॉइंट्स है ना सर। तो थ्री डायमेंशन में एंटर करने के लिए हम लोगों ने Cartesian Product तीन सेट का किया। किसका किया? तीन सेट का किया। तो मुद्दा समझ में आ गया। यहां से अगर आप लोग ध्यान दोगे तो सर इसके अंदर तीन एलिमेंट्स हैं, इसके अंदर दो एलिमेंट्स हैं, इसके अंदर एक ही एलिमेंट है। तो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि मुझे बताइए कि A cross B cross C के अंदर कितने एलिमेंट्स होंगे, तो आप कहोगे सर इसके हिसाब से formula N A multiply N B multiply N C कर दो सर, उससे ही हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये भी बच्चा लोग मेरे हिसाब से अपने नोट कॉपी में नोट कर लो, है ना। समझ में आ गया सभी को कि सर ये दो बातें तो हमें मालूम होनी ही चाहिए, साथ में तीन सेट की कार्डिनैलिटी, अगर तीन सेट के Cartesian Product की कार्डिनैलिटी मुझसे पूछी जा रही है तो हम लोग ऐसे करके निकाल सकते हैं। तो यहां तक Cartesian Product भेजे में घुस जाता है। अब इसके बाद कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो मैं आपको लिखवा देता हूं कि ये प्रॉपर्टीज कौन-कौन सी है बेटा। इसमें देखो ये वाली प्रॉपर्टी क्या कह रही है कि sir A cross B B cross A के बराबर नहीं होता है, जब जब ए और बी बराबर नहीं होंगे तब तब ऐसा होगा। लेकिन, लेकिन सर अगर ए और बी बराबर हो गए, अगर ए और बी ये दोनों सेट्स एक जैसे हो गए, जैसे यहाँ पे एबीसी और वन टू थ्री फोर है, अगर यहां भी एबीसी होता वहां भी एबीसी होता, अगर ये दोनों बराबर होते तो सर ये कम्यूटेटिव हो जाता, A cross B B cross A के बराबर हो जाता। तो ये हम लोग याद रखेंगे सर, दिस इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट सर अगर किसी सेट का प्रोडक्ट हम लोगों ने फाई के साथ किया यानी एम्प्टी सेट के साथ किया तो भी सर रिजल्ट क्या आएगा, रिजल्ट हमारे पास फाई आएगा, एम्प्टी सेट आएगा। ये हम लोग ध्यान रखेंगे। इसके ऊपर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछा गया जो मैं आपके लिए लेकर भी आया हूं, तो याद रखें। बेटा ये तीनों क्या हैं, ये तीनों के तीनों डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टीज हैं। ये तीनों के तीनों क्या हैं सर, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टीज हैं। कैसे सर, एक बार देखना डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी कैसे होती है सर, एक बार ए बी के पास गया, एक बार ए सी के पास गया, तो ये बन गया A cross B A cross C, बीच में यूनियन का सिंबल था तो बीच में यूनियन का सिंबल है। सेम प्रोसीजर यहां लगाऊंगा मेरे दोस्त कि एक बार बी ए बी बी के पास गया, एक बार ए सी के पास गया, बीच में सिंबल इंटरसेक्शन का था तो बीच में सिंबल इंटरसेक्शन का ही रहा। यहाँ पर बेटा ए क्रॉस बी और ए क्रॉस सी हो जाएगा, बीच में सिंबल माइनस का था तो ये माइनस का ही रहेगा, ठीक है। अब कुछ बच्चे बोलते हैं कि सर ये कोई और तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हो सकता है क्या? नहीं बेटा, जितने थे मैंने लिख दिए, ये तीन डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी आप लोग याद रखेंगे कि over the union, over the intersection और ओवर द डिफरेंस जो हमारा Cartesian Product होगा वो डिस्ट्रीब्यूट होता है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं कि Cartesian Product distributes, Cartesian Product distributes over the intersection, over the union और ओवर द डिफरेंस। तो ये तीन बातें हम लोग याद रख सकते हैं। सर ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो अपना Cartesian Product से जितने तरीके के सवाल बन सकते हैं वो इन्हीं में से सवाल बनते हैं इन जनरल। और आपको निकालना तो आ ही गया है कि सर Cartesian Product में क्या-क्या मतलब निकलता है, क्या टू डायमेंशन क्या थ्री डायमेंशन का कॉन्सेप्ट है, वो भी मैंने आपको समझा दिया है। कहाँ कम्यूटेटिव होगा नहीं होगा वो चीजें भी हम लोग नोट डाउन कर चुके हैं। डन है, आगे चल सकते हैं, बिल्कुल चल सकते हैं सर, बिल्कुल चलना ही पड़ेगा ना, आगे भी तो बहुत सारी चीजें हैं। नेक्स्ट चलो आगे सर हम लोग आते हैं यहां पर, जरा ध्यान से देखें मेरे दोस्त, हम लोग आते हैं relations में। relations क्या होते हैं सर? relations, relations को बेटा ध्यान से सुनिएगा, बहुत आराम से सुनिएगा, तभी आपको पूरी बात समझ में आएगी। Relation क्या कह रहा है कि Relation को बेटा ऐसे करके डिनोट किया जाता है। ये, ये सिंबल आप लोग देख रहे हो बेटा, अच्छे से फोटो खींच के ना अपने दिमाग के मेमोरी कार्ड में सेव कर लो, कर लो। ये Relation का जो सिंबल है ना, ये Relation आपको बहुत दूर तक काम आएगा, ये फंक्शंस में भी ऐसे ही काम आएगा बेटा। ये सिंबल को याद रखें कि सर Relation ये ए टू बी लिखा है, क्या लिखा है? ए टू बी। सर इसका मतलब क्या होता है ये भी थोड़ा सा बता दो बेटा। ये ए जो होता है ना, इसको हम लोग बोलते हैं Domain, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं Domain, और ये बी जो होता है ये होता है हमारा codomain, ठीक है। क्या होता है बेटा? codomain होता है। इन जनरल हम लोग ये बोलते हैं कि कोई Relation जो है वो सेट ए से सेट बी में डिफाइन किया जा रहा है, जिसमें पहला वाला सेट जो है वो Domain कहलाएगा, दूसरे वाला सेट जो है वो codomain कहलाएगा। तो यहां पर देखिए मेरा दोस्त, अगर मैंने यहां पर ए लिख दिया, बी लिख दिया, सी लिख दिया और यहां पर मैंने क्या लिख दिया, वन और टू लिख दिया, इसे मैंने सेट ए कह दिया, इसे मैंने सेट बी कह दिया, तो सर ये क्या मेरा Domain हो जाएगा? हाँ मेरा बच्चा, ये मेरा Domain वाला सेट कहलाएगा। और ये क्या कहलाएगा? ये सर मेरा codomain वाला सेट कहलाएगा। क्या कहलाएगा मेरे बच्चे? codomain वाला सेट कहलाएगा। इन शॉर्ट ये हमें सबसे पहले समझना है कि अगर Relation जो है वो सर ए से बी जा रहा है, ए से बी जा रहा है, तो हम लोग मैपिंग यहां से ऐसे करके करते हैं, इस तरीके से मैपिंग करते हैं, है ना। चलो बात तो समझ में आ गई कि सर ए और बी क्या है, Domain codomain का कॉन्सेप्ट भी हम लोग ध्यान रखेंगे। अब इसके बाद अगली लाइन क्या लिखी है जो हमें ध्यान देनी है, वो ये कि सर ये ए क्रॉस बी का सबसेट होता है। क्या होता है सर? ए क्रॉस बी का सबसेट होता है। इसका मतलब आर Relation जो होगा वो सर सबसेट होगा किसका? ए क्रॉस बी का सबसेट होगा। नोट कर लो बेटा, R is the subset of A cross B. Sir A cross B पीछे निकालना सीखा था ना, सीखा था कि नहीं सीखा था? सीखा था, है ना। तो क्या होगा सर, उसी का सबसेट होगा। यानी कि सर, यानी कि, यानी कि मैं आपको समझाता हूं यानी कि क्या फर्क होता है।
मेजर फर्क मैं आपको समझा देता हूं। फिर वो कहता है कि सबसेट होगा तो किस बेसिस पे होगा कि ए के एलिमेंट जो होंगे वो बी के एलिमेंट से सम डिफाइंड रूल से बेटा मैपिंग होंगे। क्या होंगे? मैपिंग होगी, सम डिफाइंड रूल से रिलेटेड होंगे, सम डिफाइंड रूल से। अब वो डिफाइंड रूल जो होगा बेटा वो क्वेश्चन में आप लोगों को अलग-अलग तरीकों से दिया जाता है। वो हम लोग जब क्वेश्चन करेंगे ना तो और बेहतर तरीके से समझेंगे। अभी हम लोग क्या देखेंगे कि सर हमें सिर्फ वही एलिमेंट्स लेने हैं जो सम डिफाइंड रूल के साथ जुड़े हुए हैं। जैसे, जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से ये चीज समझाता हूं तो आपको और बेटर समझ में आएगा। जरा ध्यान से देखें कि हम लोग इसमें क्या कहना चाहते हैं। चलिए, यस, तो ये पेज पे मैं यहां पर आपसे कहता हूं कि सर इधर वन है, इधर टू है, इधर थ्री है, इधर फोर है, इधर बेटा वन है, इधर टू है, इधर थ्री है और इधर थ्री ले लेते हैं, है ना, इधर थ्री ले लेते हैं। हमने कहा कि सर मान लेते हैं कि ये सेट का नाम क्या है, ए सेट है, ये सेट का नाम बी सेट है और सेट ए से बी तक का Relation बनाया जा रहा है। सेट ए से बी तक का Relation बनाया जा रहा है। मैं एक Relation की डेफिनेशन आप लोगों को रखता हूं कि सर आर क्या बोल रहा है कि ए और बी जो है तभी आपस में लिखे जाएंगे, रिलेटेड लिखे जाएंगे, जिसमें कि ए जो होगा वो सर बी से बड़ा होना चाहिए, जहां पर ए जो होगा वो सर सेट ए से बिलोंग करना चाहिए और बी जो होगा वो सेट बी से बिलोंग करना चाहिए। सेट ए सेट बी से बिलोंग इस तरीके से करना चाहिए। अब देखिए बेटा, अगर मैं इसमें Relation बनाता हूं, अगर मैं Relation बनाता हूं तो क्या सर वन और वन इसका एलिमेंट होगा? आप बोलोगे सर वन वन से बड़ा थोड़ी ना होता है, वन वन से बड़ा नहीं होता है सर, वन वन के बराबर होता है। तो सर इसका मतलब मैं ये वाला एलिमेंट नहीं ले सकता। क्या बेटा मैं वन को टू के साथ ले सकता हूं? सर वन टू से बड़ा होता है क्या? सर नहीं होता, तो ये भी नहीं ले सकता। क्या मैं वन को थ्री के साथ ले सकता हूं? सर वन भी थ्री से बड़ा नहीं होता है, तो ये भी नहीं ले सकता। तो ये तीन एलिमेंट तो कट गए कि सर ये तो ले ही नहीं सकते, यानी वन की मैपिंग इधर ना वन के साथ होगी, ना टू के साथ होगी, ना थ्री के साथ होगी, नहीं होगी, किसी के साथ नहीं होगी। तो हमने कहा कि सर ये तो नहीं है, है ना। फिर हम कहेंगे सर टू की मैपिंग क्या वन के साथ कर सकते हैं? टू वन से बड़ा होता है, आप बोलोगे हाँ सर ये वाला ले सकते हैं। टू की मैपिंग टू के साथ करें, सर टू टू से बड़ा नहीं होता है तो ये वाला नहीं ले सकते। टू की मैपिंग थ्री के साथ कर सकते हैं, सर टू भी थ्री से बड़ा नहीं होता है तो ये वाला भी नहीं ले सकते। यानी मेरे Relation के अंदर सिर्फ ये वाला एलिमेंट आएगा। सर ये वाला एलिमेंट आएगा तो Relation का जब मैं रोस्टर फॉर्म लिखूंगा तो सबसे पहला एलिमेंट सिर्फ टू कॉमा वन हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ टू कॉमा वन अभी तक मिला है। आगे चलते हैं सर, आगे चलते हैं, थ्री के साथ देखते हैं सर थ्री और वन आ जाएगा क्या? सर तीन एक से बड़ा होता है, हाँ सर आ जाएगा। तीन और दो हो जाएगा क्या? सर तीन दो से बड़ा होता है, हाँ हो जाएगा। तीन और तीन हो सकता है क्या? सर तीन तीन से बड़ा नहीं होता है तो ये वाला नहीं होगा। इस बार मेरे पास ये दोनों एलिमेंट्स हमारे Relation में रहेंगे, है ना। तो तीन एक और तीन और दो आ जाएगा। कौन आ जाएगा? तीन एक और तीन और दो आ जाएगा। ठीक है सर।
फिर आगे चलते हैं सर, चार के साथ करते हैं, क्या चार और एक आ जाएगा क्या? ये सर चार एक से बड़ा होता है। चार और दो आ जाएगा क्या? चार दो से बड़ा होता है। चार और तीन आ जाएगा क्या? सर चार तीन से बड़ा होता है। चार और चार, चार, चार तो है ही नहीं उस तरफ, चार तो है ही नहीं, यानी सर इसमें से तीनों एलिमेंट्स हमारे सेटिस्फाई कर रहे हैं, तीनों कर रहे हैं, तो अब मेरे पास क्या आ जाएगा बेटा? चार एक आ जाएगा, चार दो भी आ जाएगा और चार तीन भी आ जाएगा। ये सभी एलिमेंट्स मेरे Relation के एलिमेंट्स हो जाएंगे। और अगर आप इसमें से Cartesian Product बनाते हैं, क्या करते हैं मेरा बच्चा? Cartesian Product बनाते हैं, तो आपको एक बहुत ही सीधा साधा रिजल्ट भी मिल जाएगा कि सर क्लियरली आर जो होगा वो ए क्रॉस बी का सबसेट मिल जाएगा। बात समझ में आई बेटा? आर जो होगा वो सभी एलिमेंट्स को नहीं लेना है, हमें उस डिफाइंड रूल, जो भी रूल हमें बताया गया है उस रूल के हिसाब से हमें एलिमेंट्स को पिक करना है कि सर वो रिलेटेड होंगे भी या नहीं होंगे, होंगे या नहीं होंगे। ठीक है, यहीं से मैं थोड़ी सी चीज आप लोगों को और बता देता हूं बेटा, जब इतनी दूर आए हैं तो सर थोड़ा खर्चा पानी और कर लेते हैं। क्या खर्चा कर लेते हैं बेटा? देखो यहां पे लिस्ट ऑफ फर्स्ट एलिमेंट्स, आप इसे ऐसे लिख सकते हो बेटा, लिस्ट ऑफ फर्स्ट एलिमेंट्स क्या कहलाता है बेटा? लिस्ट ऑफ फर्स्ट एलिमेंट्स को हम लोग Domain कहते हैं। ये हमारा ज्यादा बेहतर आंसर होता है बेटा Domain और codomain को समझने का। और list of second elements, list of second elements को हम लोग क्या बोलते हैं सर? इनको हम लोग बोलते हैं range. वाह, क्या बोलते हैं बेटा? Range बोलते हैं, है ना, range बोलते हैं। यानी सर पहले एलिमेंट्स की लिस्ट अगर आप बताओ तो सर पहले एलिमेंट्स में टू है, ठीक है, पहले एलिमेंट्स में कौन है सर? पहले एलिमेंट्स में टू है, थ्री है, थ्री है, फोर है, फोर है, फोर है। यानी सर अगर मैं पहले एलिमेंट्स की लिस्ट बनाऊं तो मेरे पास क्या आएगा सर? मेरे पास Domain में आ जाएगा, सिर्फ आ जाएगा टू आ जाएगा बेटा, थ्री आ जाएगा और फोर आ जाएगा। ये हमारा Domain हो जाएगा इस Relation का, ठीक है। और सर सेकंड एलिमेंट्स में वन आ रहा है, वन आ रहा है, टू आ रहा है, वन आ रहा है, टू आ रहा है, थ्री आ रहा है, यानी हमारे पास वन, टू और थ्री जो है वो बच्चा range में आ जाएगा। ठोको ताली अगर सभी को समझ में आ गया है तो, है ना। मैं फिर से बोल रहा हूं बेटा, लिस्ट ऑफ फर्स्ट एलिमेंट्स को Domain बोलेंगे, लिस्ट ऑफ सेकंड एलिमेंट्स को हम लोग range बोलेंगे। और जब मैं इस Relation को डिफाइन करूंगा मेरे दोस्त, जब मैं इस Relation को डिफाइन करूंगा तो मैं बोलूंगा सर ये Relation जो है वो एक्चुअली टू थ्री फोर से किसमें डिफाइन हो रहा है सर? वन टू और थ्री में डिफाइन हो रहा है। किसमें डिफाइन हो रहा है सर? टू थ्री फोर से वन थ्री वन टू थ्री में डिफाइन हो रहा है। तो यहां पर हमारा बबुआ कौन बैठा है? यहां कौन बैठा है सर? यहां पर अपना Domain बैठा है। यहां कौन बैठा है सर? यहां पर अपना Domain बैठा है। सर यहां कौन बैठा है? यहां हमारा codomain बैठा है। कौन बैठा है बेटा? यहां हमारा ऑब्वियसली कोई भी नहीं बेटा, हमेशा codomain ही बैठेगा यहां पर, ठीक है। तो Domain और codomain इस तरीके से बिठा दिए तो सर ये Relation अपना तैयार हो गया। डन। बात समझ में आ गई कि Relation sir A cross B का सबसेट होता है और, और वो किसी ना किसी एक डिफाइंड रूल की वजह से ही वो एलिमेंट्स आपस में रिलेटेड होते हैं। हम लोग एवी किसी को उठा के नहीं रख देते हैं, है ना। चलेगा, बिल्कुल चलेगा। कुछ बातें और जो हमें ध्यान रखनी है वो ये कि सर सबसेट की डेफिनेशन तो समझ में आ गई, ये बोल रहा है जैसे, जैसे यहां पर सेट ए से बेटा सेट बी में आप लोग जा रहे थे, आप सेट ए से सेट बी में आप लोग जा रहे थे, तो ऐसे को, ऐसे Relation को हम लोगों ने एक साधारण Relation बोला, सिर्फ Relation बोला, कुछ और खास नहीं उसको नाम दिया हम लोगों ने, सिर्फ Relation बोला। अब मैं आपसे कहता हूं कि क्या हो, क्या हो कि अगर मैं सेट ए से बी में ना जाकर सेट ए से सेट ए में चला जाऊं, यानी सर आप ये कहना चाहते हो, क्या कहना चाहते हो आप कि ये हो गया सेट ए और सर ये भी हो गया सेट ए, है ना। मैं यहां पर बोल देता हूं कि सर ये भी सेट ए है, ये भी सेट ए है और सेट ए से सेट ए में जा रहे हैं, यानी अगर इधर वन टू थ्री लिखा है तो इधर भी वन टू थ्री ही लिखा होगा। अब अगर मैं कोई मैपिंग कर रहा हूं, अब अगर कोई मैं Relation बना रहा हूं, तो ऐसे Relation को हम लोग क्या बोलेंगे सर? ऐसे Relation को हम लोग बोलेंगे बाइनरी Relation। बाइनरी Relation यानी सर जब ए टू ए जाता है, ए टू बी नहीं सर, ए टू बी नहीं, ए टू ए जाता है, सेम सेट में ही मैपिंग करवा रहे होते हैं, तब हम लोग क्या बोलते हैं? बाइनरी Relation। और इसको हम लोग इन जनरल क्वेश्चन में इस लैंग्वेज से पहचान पाएंगे कि Relation ऑन सेट ए बेटा, Relation ऑन सेट ए, इसमें दो सेट्स का डेफिनेशन नहीं दिया जाएगा, एक ही सेट दिया जाएगा और बोलेगा कि Relation सेट ए पर बनाया गया है, संबंध जो है वो समुच्चय ए पर बनाया गया है, यानी ए से ए में ही बनाया जा रहा है, हम ए से बाहर नहीं जा सकते, ए से बाहर नहीं जा सकते, कोई भी एलिमेंट हम ए से बाहर उठा नहीं सकते और कोई भी एलिमेंट ए से बाहर रेंज में नहीं ले सकते हैं। धीरे धीरे और समझ में आएगा। यहां तक बाइनरी Relation क्या हुआ सर? सब जब सेम सेट में ही मैपिंग करते हैं बाइनरी Relation। उसके बाद अगली चीज क्या आती है सर? अगली चीज आती है यूनिवर्सल Relation। यूनिवर्सल Relation किसे कहते हैं सर? वैसे तो Relation जो होता है वो ए क्रॉस बी का सबसेट होता है, लेकिन ये कहता है कि अगर, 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 मगर, अगर, मगर, अगर Relation जो है वो ए क्रॉस बी के बराबर आ जाए, क्या आ जाए बेटा? ए क्रॉस बी के बराबर हो जाए, उसका सबसेट तो पहले से ही था, लेकिन अगर Relation ए क्रॉस बी के इक्वालिटी होल्ड करता हो तो ऐसे Relation को हम लोग यूनिवर्सल Relation बोलते हैं। ये छोटे-छोटे पॉइंट्स है जो हमें ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट बेटा यहां पर दो फॉर्मूले आप लोगों के लिए काम के हैं जिन्हें आप नोट डाउन कर लीजिए कि sir number of possible relations कितने बनाए जा सकते हैं। आप बोलोगे सर टू की power N A into N B बनता है, ठीक है।
और number of binary relations on A कितने बनाए जाते हैं सर? टू की पावर एन स्क्वायर बनाया जाता है। तो ये भी हम लोग ध्यान रख सकते हैं। ये था हमारा रिलेशंस के डेफिनेशन के ऊपर जितनी चीजें आप लोगों को पता होनी चाहिए, टू द पॉइंट टिप्स पे होनी चाहिए, वो मैंने यहाँ पर आपके सामने रख दिया है। अब हम लोग इन्हीं चीजों का इस्तेमाल करेंगे आगे की चीजों को और बेहतर तरीके से समझने के लिए, है ना। बात समझ में आ गई? Relation का Introduction मिल गया कि Relation क्या है सर, ये सबसेट होता है ए क्रॉस बी का, लेकिन ये सिर्फ उन्हीं एलिमेंट्स को रिलेट करता है जो किसी डिफाइंड रूल के साथ जुड़े हों, तभी रिलेटेड होंगे, वरना नहीं करेंगे। फिर उसके बाद अगर हम लोग सेट ए से सेट ए में ही मैपिंग कर रहे हैं तो ऐसे Relation को बाइनरी Relation बोलेंगे। और अगर सर कोई Relation जो है वो ए क्रॉस बी के बराबर आ जाता है तो ऐसे Relation को यूनिवर्सल Relation बोलेंगे। पॉसिबल रिलेशंस कितने होते हैं सर? टू की power N A into N B. और पॉसिबल बाइनरी Relation कितने होते हैं सर? टू की पावर एन स्क्वायर होते हैं। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो हमें याद रखने हैं। चलें आगे, चलते हैं सर। आगे अगर देखेंगे तो बेटा देखो Domain range और ये codomain का एक कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर अगर थोड़ा सा आप लोग अच्छे से देख नहीं पा रहे हो तो बेटा ये ना एक तरीके का मशीन मैंने बनाया है, ये शायद ब्लैक कलर में काफी अंदर तक छिप गया है, इसे मैं थोड़ा सा व्हाइट कलर से क्या कर देता हूँ, आउटलाइनिंग कर देता हूँ ताकि आप लोग बहुत अच्छे से देख पाए, है ना। चलिए सभी को अब ये दिखाई दे रहा होगा, जिनको अगर नहीं दिख रहा होगा अब उन्हें भी दिखाई दे रहा होगा कि सर ये एक मशीन जैसी चीज आपने बनाई हुई है। इस मशीन के इधर आपने क्या रखा हुआ है सर, इधर आपने एक बक्सा रखा हुआ है, एक बकेट रखा हुआ है, एक टब रखा हुआ है। तो अब ये कहता है कि सर मान लो मैं, मेरे पास एक बहुत बड़ा आलू है, मेरे पास एक ही नहीं, मेरे पास बहुत सारे बड़े-बड़े आलू हैं। एक आलू को मैं ऑस्ट्रेलिया से मंगवाया, एक आलू को मैं अमेरिका से मंगवाया, एक आलू को मैं नेपाल से मंगवाया, एक आलू को मैं कहीं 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 से मंगवाया, और उनके ऊपर मैंने ऐसे टैग लगा दिए कि भाई देखते हैं किसमें से सबसे बढ़िया चिप्स बनता है, है ना, किसमें से सबसे बढ़िया चिप्स बनता है। तो ये जो मशीन आप लोग देख रहे हो मेरे दोस्त, ये मशीन जो आप लोग देख रहे हो, इस मशीन को हम लोग क्या बोलेंगे, इस मशीन को हम लोग मैथमेटिकल लैंग्वेज में या तो बेटा Relation बोल सकते हैं, ठीक है, क्या बोल सकते हैं सर, या तो Relation बोल सकते हैं, या तो हम लोग क्या बोलेंगे बेटा, इसे फंक्शन बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, Relation बोल सकते हैं या फिर फंक्शन बोल सकते हैं। तो आज की क्लास में हम लोग Relation की बात कर रहे हैं तो आज हम Relation बोलेंगे इसको, फंक्शन नहीं बोलेंगे। फंक्शन हम लोग बाद वाली क्लास में बोलेंगे जब हम फंक्शन पढ़ रहे होंगे। अभी हम लोग इसे Relation के तौर पे समझते हैं। अब क्या होगा बेटा, आपने इसके अंदर आलू डाला होगा, है ना, आपने इसके अंदर आलू डाला होगा यहां से, तो सर इधर से आलू जब आप डाल रहे होगे तो जो आलू आपने डाला बेटा, उस आलू को मैं क्या बोलूं, उस आलू को मैं बोलूंगा Domain. जो वैल्यू मैं यहां से डालूंगा मैं उसको क्या बोलूंगा, मैं बोलूंगा Domain कि सर मशीन के अंदर एक वैल्यू डाली जा रही है।
अब वो मशीन के अंदर कुछ काम हो रहा होगा, काम होने के बाद बेटा यहाँ से चिप्स निकल रहे होंगे, है ना, चिप्स निकल रहे होंगे। तो बेटा यहाँ जो पहला वाला जो डब्बा आपका भरेगा चिप्स में से, ठीक है, वो चिप्स जो निकलेंगे वो आपके ऑस्ट्रेलिया वाले आलू से निकले हैं। तो आप बोलोगे कि सर ऑस्ट्रेलिया वाले आलू से हमें यहाँ जो चिप्स मिले वो ऑस्ट्रेलिया वाले अलग कर लिए। फिर सर अमेरिका वाले आलू को हम लोग डालेंगे तो उसमें से कुछ चिप्स बनेंगे तो उसका एक पैकेट बना लेंगे। इसी तरीके से अलग अलग कंट्रीज से लाए गए आलू में से हम लोग चिप्स बनाकर उसके पैकेट बना लेंगे। तो यहाँ ये जो बाल्टी आप लोगों की रखी हुई है ना मेरे दोस्त, ये जो बाल्टी आप लोगों की रखी हुई है, इस बाल्टी को हम लोग क्या बोलते हैं? इस बाल्टी को हम लोग बोलते हैं codomain. ये तो कलर ही बहुत बेकार है, क्या बोलते हैं मेरे दोस्त? कौन सा कलर लूं? सारे ही कलर अजीब से लग रहे हैं। क्या कहते हैं बेटा इसको हम लोग? codomain कहते हैं। इस बाल्टी को हम लोग codomain कहते हैं कि सर इसी के अंदर सारा का सारा सामान जो होगा वो जमा होगा, इस बाल्टी के अंदर सारा सामान जमा होगा। और इस बाल्टी के अंदर जो भी सामान आप लोग भर रहे हो बेटा, मान लो यहाँ पर चिप्स आप लोग भर रहे हो, तो इन चिप्स को हम लोग क्या बोलेंगे सर? इन चिप्स को हम लोग range बोलेंगे। क्या बोलेंगे बेटा? इनको यहाँ से जो निकल रहा होगा मेरे दोस्त, यहाँ से जो आउट प्रोडक्ट निकल रहा होगा उस प्रोडक्ट को हम लोग क्या बोलेंगे? उस प्रोडक्ट को हम लोग range बोलेंगे। यानी सर हर एक Domain के लिए रेस्पेक्टिव range होता है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है कि एक आलू डालूंगा तो सर उसमें से चिप्स निकलेगा, यानी हर एक Domain का range निकलता है। ऐसा हो सकता है कि सर किसी देश का आलू जो है वो खराब निकल गया, वहां पे बारिश वारिश ज्यादा हो गई तो आलू थोड़ा सड़ा गला सा निकल गया। अब जैसे ही मैं आलू को मशीन के अंदर डालूंगा तो उसमें से चिप्स अच्छे नहीं बनेंगे, तो मैं क्या करूंगा, मैं पूरे के पूरे चिप्स को रिजेक्ट कर दूंगा और उस देश के आलू को भी मैं रिजेक्ट कर दूंगा कि भैया यहाँ का आलू मत लाओ प्लीज, हमारा चिप्स खराब हो रहा है। तो मैं क्या करूंगा, अगर मेरा आलू जो है वो अच्छा नहीं है, उसमें से निकला हुआ चिप्स अच्छा नहीं बन रहा है, तो मैं उस देश के आलू को हटा दूंगा। तो हटा दूंगा तो मतलब सर वो Domain से भी हट जाएगा। हाँ बेटा Domain से भी हट जाएगा। अगर आपका कोई वैल्यू डालने पर आंसर नहीं निकल रहा है तो हम लोग उसे Domain से भगा देंगे। तू भग यहां से, भग भग, है ना। तो उसे हम लोग Domain से भगा देंगे उस एलिमेंट को कि सर उसके वजह से हमें range नहीं मिल रहा है, तो ऐसे Domain को दफा करो। क्या जरूरत है उसको Domain में रखने की जब उससे कुछ बन ही नहीं रहा है, कुछ रिलेट कर ही नहीं रहा है, तो ऐसे Domain को। एग्जाम्पल समझना बेटा, एग्जाम्पल अभी अभी हम लोगों ने देखा था कि सर यहां पर वन की मैपिंग बेटा किसी के साथ भी नहीं हुई थी, आप नोट करो किसी के साथ भी वन की मैपिंग नहीं हुई थी इस एग्जाम्पल में। तो सर अगर वन डाला तो उससे आंसर तो कुछ नहीं निकला, आंसर कुछ नहीं निकला अपने Relation के अंदर। तो सर जब नहीं निकला तो ध्यान से देखो ना मेरा बच्चा, Domain के अंदर वन था क्या? नहीं था ना Domain के अंदर वन। यानी सर अगर डिफाइन किए हुए रूल के हिसाब से अगर उसका Relation नहीं बन रहा है तो उसकी जगह Domain में भी नहीं होगी।
भगा दो उसको, एकदम भगा दो। बात समझ में आ गई? जितना सीरियस होकर बेटा इन रूल्स को फॉलो करोगे उतना सही आंसर आप कर पाओगे। तो I think this is also basic बात जो हमें समझ में आ जाती है। इसी के साथ आगे चलते हैं सर। Domain और range मैंने आप लोगों को बता दिया है, codomain मैंने बता दिया, जो बाल्टी होती है उसको codomain कहते हैं। तो चलिए एक एग्जांपल के माध्यम से और थोड़ा डिटेल तरीके से इसको समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ कह रहा है कि सर एक Relation है जो नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में जा रहा है, यानी एक बाइनरी Relation है। कितने बच्चों को यह पता चल जाता है कि सर ये एक बाइनरी Relation की बात कर रहा है, है ना? ये कैसा Relation है सर? एक बाइनरी Relation है, जिसमें Relation कैसे डिफाइन कर रहा है कि सर y बराबर एक्स स्क्वायर होगा, ठीक है, और x और y दोनों की वैल्यू सर जीरो से दस के बीच में होगी। क्या होगी? जीरो से दस के बीच में होगी, और नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर है, इसका मतलब ऑटोमेटिकली हम लोग समझ पा रहे हैं कि सर y और y जो है दोनों के दोनों नेचुरल नंबर होंगे। ये चीज बोलने की जरूरत नहीं है क्योंकि उसने पहले ही बता दिया कि Relation जो है वो नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर में ही डिफाइन किया जा रहा है, है ना? है, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है। अब इसका अगर मैं Relation बनाने की कोशिश करूं मेरे दोस्त, है ना, सपोज कीजिए मैंने इसका नाम बेटा आर वन रख दिया, इस Relation का नाम मैंने आर वन रख दिया और इस Relation का नाम मैंने are to रख दिया। तो मैं आर वन बनाना चाहता हूं बेटा। आर वन अगर मैं बनाना चाहता हूं तो जीरो से दस के बीच में कितने नेचुरल नंबर सर? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, ये सब के दस, दस के दस मेरे नेचुरल नंबर होंगे। तो आप देखना इसने कहा कि सर x और y related होने चाहिए सच that आप x की वैल्यू वन लोगे तो y की वैल्यू वन का स्क्वायर वन आ जाएगा। इस रूल को फॉलो करो बेटा, इस रूल को फॉलो करो। सर अगर मैं x की वैल्यू टू लूंगा तो टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा। सर x की वैल्यू थ्री लूंगा तो थ्री का स्क्वायर नाइन आ जाएगा। सर x की वैल्यू फोर लूंगा तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन आ जाएगा। सर सिक्सटीन तो अपना नेचुरल नंबर तो है, लेकिन वो दस से बड़ा हो जाता है। सर अगर वो दस से बड़ा हो रहा है मेरे दोस्त तो ये वाले एलिमेंट को भगा दो यहां से, बिल्कुल भगा दो कि सर उसकी वजह से हमारा डिजायर्ड प्रोडक्ट नहीं आ रहा है। तो अब जो मेरा Domain होगा इस क्वेश्चन के लिए सर वो Domain कितना हो जाएगा? वो Domain हो जाएगा केवल वन कॉमा टू कॉमा थ्री हो जाएगा। और जो range होगा वो सर range कितना हो जाएगा मेरे दोस्त? Range हो जाएगा आपका वन कॉमा फोर कॉमा नाइन हो जाएगा। सर codomain कितना हो जाएगा? Codomain भी तो बता दो सर। Codomain हमेशा ये दूसरे वाला सेट होता है, हमेशा ये दूसरे वाला सेट codomain होता है, याद रखें। तो सर codomain हमारा दूसरे वाला सेट नेचुरल नंबर हो जाएगा जिसमें से range बिलोंग करता है। याद हमेशा ये रखें कि सर range जो होता है वो हमेशा codomain का सबसेट होता है। किसका बेटा? Codomain का सबसेट होता है। ये चीज आप लोग याद रखें कि range codomain के बराबर भी हो सकता है, range codomain का सबसेट यानी उसे छोटा सेट भी हो सकता है।
ठीक है, सेकंड एग्जाम्पल में आते हैं सर। सेकंड एग्जाम्पल में देखिए बच्चे, सेकंड एग्जाम्पल में अगर मैं आर टू की बात करूं तो आर टू में Relation क्या दिया गया है कि सर x belong to A होना चाहिए और एलिमेंट्स कैसे होंगे, x plus two comma x के फॉर्म में होने चाहिए। और इसने बोला कि सर ए सेट हमारे पास इतने हैं और इसने बोला डिटरमिन द Domain, Domain बताइए, जिसमें ये बोल रहा है कि Relation ऑन ए होना चाहिए। सर ये भी तो दूसरी लैंग्वेज में यही बोल रहा है कि बाइनरी Relation है, यानी ना आंसर ए से बाहर जाएगा ना आंसर ए से ए से बाहर नहीं जाएगा, ना वैल्यू अंदर जाएगी ना आंसर बाहर जाएगा। तो यहां से देखेंगे कि सर अगर मैं इसका Relation बनाता हूं तो ए का सबसे पहला एलिमेंट कौन है, x की वैल्यू बेटा वन ले लो, x की वैल्यू वन ले लो, तो यहां क्या आ जाएगा, वन प्लस टू थ्री आ जाएगा। हाँ सर आ जाएगा। सर x की वैल्यू टू ले लेते हैं तो टू प्लस टू बेटा फोर आ जाएगा, सर फोर भी बिलोंग कर रहा है। सर x की वैल्यू अगर मैं थ्री ले लेता हूं तो यहाँ थ्री प्लस टू फाइव आ जाएगा। लेकिन सर ध्यान से देखने वाली चीज क्या है, पांच तो इस सेट में है ही नहीं, पांच इस सेट में है ही नहीं, तो मुझे ये वाला सेट बेटा इरेज करना पड़ेगा, ये सी वाला एलिमेंट इरेज करना पड़ेगा और यहीं तक मेरा सेट डिफाइन हो जाता है सर। यहीं तक अगर मेरा सेट डिफाइन हो जाता है तो इसका मतलब सर इस वाले क्वेश्चन में Domain कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, इस वाले क्वेश्चन में Domain हो जाएगा केवल तीन और चार हो जाएगा। range कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, range हो जाएगा वन और टू हो जाएगा। सर codomain कितना हो जाएगा बेटा, codomain हमेशा हमारा सेकंड वाला सेट होगा। इसको, इस Relation को हमें कैसे डिफाइन किया गया था, आर ऑन ए, यानी आर जो है बेटा वो सेट ए से सेट ए में डिफाइन किया जा रहा है। तो सेकंड वाला सेट कौन है सर, ए है, तो ए सेट हमारे पास कितना आ जाएगा sir, one comma two comma three comma four आ जाएगा। सो ये हो गया हमारा Domain, range and codomain. Done है बेटा, डन है सर। Relation की डेफिनेशन भी समझ में आ गई, उसमें से कौन-कौन से रूल को कितना ध्यान रखना है वो भी समझ में आ गया, और Domain और range भी समझ में आ गया कि sir list of first element, list of second elements. Codomain क्या होता है सर, जो सेकंड सेट हमें डिफाइन किया जाता है वही हमारा codomain होता है। इतनी छोटी-छोटी बातें हम लोगों को ध्यान में रखनी पड़ेंगी, है ना। चलो थोड़ा सा फालतू की चीजें हम लोग इरेज कर देते हैं, ये, ये तो नहीं था, इतना पार्ट इरेज करना है, ओके, और ये इरेज कर देते हैं, ये भी इरेज कर देते हैं, ये भी इरेज कर देते हैं। चलो तो यहाँ पे ये, ये जो पार्ट है सर ये बाइनरी Relation हमें रिप्रेजेंट कर रहा है। चलो आगे चलते हैं। अब हम लोग जा रहे हैं बेटा टाइप्स ऑफ Relation के ऊपर। तो टाइप्स ऑफ Relation को समझने का सबसे आसान तरीका है सर मैपिंग। मैपिंग से अगर आप समझते हैं तो बड़े ही आसानी से आप टाइप्स ऑफ Relation को समझ सकते हैं। ऐसे तो बहुत अलग-अलग तरीकों के टाइप्स ऑफ Relation होते हैं, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें जो आपके लिए सबसे ज्यादा जरूरी हैं वो वाले टाइप्स ऑफ Relation मैं आपके लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। आप में से बहुत सारे बच्चों को पहले से आता भी होगा और जिन्हें नहीं आता उनको क्लियर हो जाएगा, जिनको आता है उनको और अच्छे से आ जाएगा अगर आप इसको इस मैपिंग वाले तरीके से समझ लेते हैं मेरे दोस्त। चलें करें सर, करो, ठीक है। ध्यान से देखना कि सर यहाँ पर कुछ खास पैटर्न देखने को मिलेगा आप लोगों को, अगर आप उस पैटर्न को नोटिस करोगे तो आप समझ जाओगे। सर यहाँ पर वन की मैपिंग सिर्फ वन से ही हो रही है, टू की मैपिंग टू से हो रही है, थ्री की मैपिंग थ्री से हो रही है, फोर की मैपिंग फोर से हो रही है। तो ये कह रहा है कि सर सेम एलिमेंट की मैपिंग सेम एलिमेंट से हो रही है, तो एक ऐसा Relation जिसमें सिर्फ ए कॉमा ए ही बिलोंग करे और ए जो हो बेटा वो सेट ए से बिलोंग करे, तो ऐसे Relation को हम लोग क्या बोलते हैं सर? आइडेंटिटी Relation बोलते हैं। आइडेंटिटी अब समझ में आ रहा है ना क्यों इसे आइडेंटिटी बोलते हैं, क्योंकि सर इसमें हर एक एलिमेंट सिर्फ अपने आप के साथ ही रिलेट करता है, सिर्फ और सिर्फ अपने आप के साथ ही, यानी वन की मैपिंग सिर्फ वन से होगी, टू की टू से, थ्री की थ्री से, फोर की फोर से। इसी तरीके से हम लिखते हैं कि सर सिर्फ ए और ए ही रिलेटेड होगा और कुछ नहीं होगा, ठीक है, और कुछ नहीं होगा। तो ये बात क्लियर है सर। ये वाला पार्ट अपने को समझ में आ जाता है कि this is identity Relation. अब जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है कि सर आइडेंटिटी Relation और रिफ्लेक्सिव Relation में बच्चे को दिक्कत होता है, तो रिफ्लेक्सिव Relation में जरा समझिए कि सर रिफ्लेक्सिव Relation में वन की मैपिंग वन से हो रही है, टू की मैपिंग टू से हो रही है, थ्री की मैपिंग थ्री से हो रही है, फोर की मैपिंग फोर से हो रही है, लेकिन इसके अंदर आप देखोगे कि सर इसके अंदर टू की मैपिंग ना सर वन के साथ भी हो रही है, यानी कि जो चीज यहाँ पर अलाउड नहीं थी, यहाँ पर बेटा ये चीज अलाउड नहीं थी, ये बात याद रखना, different elements do not relate, different elements do not relate, यानी यहाँ पर सर अगर एलिमेंट्स अलग-अलग हैं तो यहाँ पर रिलेट नहीं करते हैं, जबकि यहाँ पर इस वाले केस में डिफरेंट एलिमेंट्स भी रिलेट कर सकते हैं। इस वाले केस में हम क्या कह रहे हैं कि सर डिफरेंट एलिमेंट्स रिलेट नहीं करने चाहिए, सिर्फ सेम एलिमेंट्स ही रिलेट करने चाहिए, जबकि इस वाले केस में डिफरेंट एलिमेंट्स रिलेट कर सकते हैं। तो ऐसे Relation को हम लोग रिफ्लेक्सिव Relation बोलेंगे। डेफिनेशन के केसेस में क्या बोलेंगे? डेफिनेशन के केस में हम लोग बोलेंगे for A belongs to set A, for all A belongs to set A, for all, बेटा यहाँ ध्यान रखना, for all A belongs to set A, ठीक है, देयर एग्जिस्ट, देयर एग्जिस्ट, यानी वहाँ पर एग्जिस्ट करना चाहिए, करना पड़ेगा। क्या सर, क्या एग्जिस्ट करना पड़ेगा? कि एलिमेंट ए कॉमा ए जो है वो Relation में होना चाहिए, वो element A comma A relation में होना चाहिए, तभी मैं इसको क्या बोलूँगा बेटा, एक तरीके का रिफ्लेक्सिव Relation बोलूँगा। ये हमारा हो जाता है definition, this is the definition of reflexive relation. इसको हम लोग क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्सिव Relation. चलिए लिख देता हूँ पहले मैं नाम, ठीक है, रिफ्लेक्सिव Relation हो गया। सर एक एग्जांपल से हमें बताओ कि कब कोई रिफ्लेक्शन एलिमेंट रिफ्लेक्सिव Relation नहीं होगा। देखना बेटा, अगर आप एक ऐसा एग्जांपल लेकर चलते हो, कैसा, ध्यान से देखिए सर, ये एक सेट हो गया, ये एक सेट मैंने बना दिया, मैंने कहा कि सर इधर मैंने वन टू थ्री फोर कर दिया, इधर मैंने वन टू थ्री फोर कर दिया। मैं मैपिंग कर रहा हूं मेरे दोस्त, मैपिंग जरा ध्यान से देखिएगा। सर वन की मैपिंग मैंने वन से कर दी, मैंने टू की मैपिंग टू से कर दी, मैंने थ्री की मैपिंग थ्री से कर दी, मैंने फोर की मैपिंग वन से कर दी, मैंने टू की मैपिंग फोर से कर दी, ठीक है, मैंने ऐसे ऐसे करके मैपिंग कर दिया। तब आप बोलोगे कि सर इसमें ना एक प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम क्या है सर? प्रॉब्लम यह है कि वन की मैपिंग वन से हो रही है सर, हो रही है, टू की मैपिंग सर टू से हो रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं सर, थ्री की मैपिंग भी थ्री से हो रही है, लेकिन सर फोर की मैपिंग जो है ना वो फोर से नहीं हो रही है। तो for every element in the domain, हर एक एलिमेंट की बात कर रहा हूं, हर एक एलिमेंट को अपने आप से रिलेट करना पड़ेगा to become itself a reflexive relation. ठीक है, तो अभी के लिए मैं बोलूंगा क्योंकि सर इसके अंदर जो है, क्योंकि फोर जो है बेटा वो सेट ए से बिलोंग करता है, but but sir but four comma four जो है वो सर Relation में बिलोंग नहीं करता है, इसका मतलब हम लोग बोलेंगे नॉट रिफ्लेक्सिव। यानी सर हर एक एलिमेंट के लिए होना चाहिए। हाँ बेटा हर एक एलिमेंट के लिए होना चाहिए, इसीलिए मैंने यहाँ पे फॉर ऑल लिखा हुआ है, फॉर ऑल एलिमेंट ए, हर एक एलिमेंट ए की मैपिंग अपने आप से ही होनी चाहिए। ऐसे Relation को हम लोग बोलेंगे क्या सर? रिफ्लेक्सिव Relation. चलिए रिफ्लेक्सिव Relation खत्म होने के बाद हम लोग चलते हैं सिमेट्रिक Relation की तरफ। सिमेट्रिक Relation में पैटर्न को पहचाने कि सर देखो वन की मैपिंग टू से हो रही है तो टू की मैपिंग वन से हो रही है, है ना सर। थ्री की मैपिंग फोर से हो रही है तो फोर की मैपिंग थ्री से हो रही है, यानी कि for A not equal to B, for A not equal to B, if A comma B belongs to R, it implies that B comma A belongs to R. यानी कि सर ये कहना चाहता है कि अगर दो एलिमेंट्स अनइक्वल हैं, एक जैसे नहीं है, डिफरेंट एलिमेंट्स हैं और उन दोनों का Relation मेंटेन्ड है, तो उसका उल्टा Relation भी मेंटेन्ड होना चाहिए, यानी ए कॉमा बी का बी कॉमा ए होना चाहिए। जैसे आप लोग यहां पर एग्जाम्पल में देख पा रहे हो कि सर वन कॉमा टू जो है वो Relation में है, तो सर इसका उल्टा टू कॉमा वन भी Relation में हो रहा है, इसका टू कॉमा वन भी Relation हो रहा है, तभी ये कैसा Relation है सर? सिमेट्रिक Relation है। तो सर इसमें सभी एलिमेंट्स के लिए होना चाहिए? नहीं, सभी एलिमेंट्स के लिए ये कोई जरूरी नहीं है। इसने मुझे क्या बात बोली उस पर फोकस करो कि सर जब जब A not equal to B होगा, जब जब A not equal to B होगा और, और इफ ए और बी ये दोनों नॉट इक्वल एलिमेंट्स आपस में रिलेटेड होंगे, तब मुझे देखना है कि सर उसका उल्टा है कि नहीं। अगर सर कोई ऐसा सेट हो, कोई ऐसा Relation हो जिसके अंदर A not equal to B वाले एलिमेंट ही ना हो, यानी कि सर आपका डाउट तो बिल्कुल सही है, तो सर डाउट को क्लियर करो ना, फिर फुटेज क्या खा रहे हो, चलो डाउट क्लियर करते हैं। हमने कहा कि बेटा ये हमने एक सेट ए बना दिया, ये दूसरा सेट भी ए बना दिया हम लोगों ने। सो लेट्स से कि this is set A, this is also set A, set A से ए तक हम लोग जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे वन टू थ्री फोर लिखा हुआ है, यहाँ पर वन टू थ्री फोर लिखा हुआ है। अब मैं मैपिंग कर रहा हूँ यहाँ पर, सर मैं वन की मैपिंग टू से कर रहा हूँ, मैं टू की मैपिंग वन से कर रहा हूँ, ठीक है, मैं थ्री की मैपिंग थ्री से कर रहा हूँ, मैं फोर की मैपिंग फोर से कर रहा हूं, या फिर मैं इसे क्या कर देता हूं, मैं वन की मैपिंग वन से, टू की मैपिंग टू से, थ्री की मैपिंग थ्री से और फोर की मैपिंग फोर से करता हूं। तो सर यहां पर जितने भी एलिमेंट्स मैप हो रहे हैं उन सभी में क्या हो रहा है सर, ए बराबर बी आ रहा है। क्या आ रहा है, ए बराबर बी आ रहा है, यानी वन और वन इक्वल है, टू और टू इक्वल है, थ्री और थ्री इक्वल है, फोर और फोर इक्वल है। तो सर ऐसा कोई कंडीशन बनी नहीं रहा जिसमें ए और बी अनइक्वल हो जाए। क्या हो, ए और बी अनइक्वल हो जाए। तो सर एक क्वेश्चन बना दीजिए ना जिसमें अनइक्वल भी हो रहा हो, है ना, एक क्वेश्चन बना दीजिए जिसमें अनइक्वल भी हो रहा हो। तो ये लीजिए बच्चा, ये हो गया सेट ए, ये हो गया सेट ए, दोनों को नाम दे देते हैं कि सर ये भी सेट ए है, ये भी सेट ए है, सेट ए से ए जा रहे हैं, वन टू थ्री फोर है, इधर वन टू थ्री फोर है। मैपिंग करते हैं। मैपिंग के लिए मैं बोलता हूं कि वन की मैपिंग वन से कर दी, ठीक है, टू की मैपिंग थ्री से कर दी, थ्री की मैपिंग टू से कर दी, और मैंने फोर की मैपिंग बेटा वन से कर दी। किससे कर दी, फोर की मैपिंग वन से कर दी। तब आप मुझे बोलोगे कि सर एक जगह पे देखो दिख रहा है कि टू और थ्री जो है वो बराबर नहीं होते, है ना, टू और थ्री बराबर नहीं होते, और सर वन और फोर भी बराबर नहीं होते, डिफरेंट एलिमेंट्स हैं, इस केस में डिफरेंट एलिमेंट्स हैं। तो आप कहोगे सर टू थ्री बिलोंग कर रहा है क्या Relation में? आप कहोगे हाँ सर टू थ्री बिलोंग कर रहा है। तो क्या इसका उल्टा थ्री टू बिलोंग कर रहा है? आप बोलोगे हाँ सर कर रहा है। यानी यहां तक देखने पर तो सर मुझे ये क्या दिख रहा है कि सिमेट्रिक दिख रहा है, यहां तक देखने पर सिमेट्रिक दिख रहा है। लेकिन जब मैं वन फोर की बात करूंगा तो सर फोर कॉमा वन तो देखो बिलोंग कर रहा है बेटा Relation में, लेकिन वन कॉमा फोर जो है वो Relation में बिलोंग नहीं कर रहा है। तो मैं कहूंगा कि सर इस एलिमेंट की वजह से ये क्या बन जाता है, नॉट सिमेट्रिक बन जाता है। क्या बन जाता है बेटा, नॉट सिमेट्रिक बन जाता है। सर यहां पर क्या बोलें, यहां पर सर कोई ऐसा एलिमेंट मिला ही नहीं तो हम लोग क्या बोलेंगे सर, इसमें कोई चेक करने की जरूरत नहीं है, हम लोग इसे सिमेट्रिक बोल देंगे, इसमें कोई कंडीशन फॉल्स यहां पर नहीं होगा। अगर सर हमें कोई एलिमेंट डिफरेंट मिले ही ना तो हम लोग उसे सिमेट्रिक डायरेक्टली बोल देंगे, हमें चेक करने की जरूरत नहीं है। ये तभी एक्टिवेट करना बेटा जब हमें दो नॉट इक्वल एलिमेंट्स का Relation मिल रहा हो, तो उसका उल्टा Relation भी हमारे पास होना चाहिए।
मेरे ख्याल से बातें समझ में आ रही हैं, कड़ी से कड़ी जोड़ते चलें, ठीक है। तो ये अगर डेफिनेशन सेटिस्फाई हो रही है तो सर हम लोग ऐसे Relation को क्या बोलते हैं, ऐसे Relations को हम लोग सिमेट्रिक Relations बोलते हैं। कैसा? सिमेट्रिक Relations, ओके। लास्ट वाला बेटा, लास्ट वाला जो होता है इसका नाम होता है ट्रांजिटिव Relation. अब ये ट्रांजिटिव Relation क्या होता है सर? ट्रांजिटिव Relation को हिंदी में संक्रमणीय संबंध कहते हैं। संक्रमण आप समझते हैं जैसे आ, कोई वायरस जो होता है एक से दूसरे को, दूसरे को तीसरे से लगता है, संक्रमण। तो इसी तरीके से यहाँ ट्रांजिटिव Relation को संक्रमणीय क्यों बोला जाता है, क्यों बोला जाता है, जरा ध्यान से देखना बच्चे, सारा ध्यान यहाँ होना चाहिए कि सर इधर देखो थ्री जो है, थ्री जो है वो किससे रिलेटेड है, यहाँ पर आप देखो सबसे पहले सर टू जो है, टू किससे रिलेटेड है, थ्री से रिलेटेड है। और सर थ्री जो है, थ्री किससे रिलेटेड है, फोर से रिलेटेड है। यानी अगर मैं सीधे सीधे देखूं कि सर टू कॉमा थ्री जो है वो रिलेटेड है, सर थ्री कॉमा फोर जो है वो रिलेटेड है इसमें अंदर, है ना। तो डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स हो रहे हैं सर, डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स हो रहे हैं। तो ट्रांजिटिविटी हमें देखना है कि सर अगर, अगर मैं टू से थ्री गया तो सर थ्री से फोर गया, तो क्या डायरेक्ट जाने का तरीका था, डायरेक्ट जाने का तरीका था? तो आप कहोगे सर टू से थ्री गए, थ्री से फोर गए, तो क्या टू से फोर जा सकते थे, डायरेक्ट उस पर वायरस अटैक हो सकता था? तो आप कहोगे सर क्या टू से फोर बिलोंग कर रहा है, टू से फोर? आप कहोगे हाँ सर टू से फोर भी तो बिलोंग कर रहा है ना, देखो टू से फोर डायरेक्ट रास्ता भी है, टू से फोर रिलेटेड है। तो ऐसे Relation को हम लोग ट्रांजिटिव बोलते हैं। तो इसको अब जरा अगर मैं डेफिनेशन के बेसिस पे लिखना चाहूं मेरे दोस्त तो कैसे लिखूंगा, मैं लिखूंगा for A not equal to B and B not equal to C. ये नहीं कि सर तीनों ही अनइक्वल होने चाहिए, ऐसा हो सकता है कि ए और सी इक्वल हो जाए, बस ए और बी इक्वल नहीं होना चाहिए और बी और सी इक्वल नहीं होना चाहिए, यानी रेस्पेक्टिव एलिमेंट जो है वो इक्वल एलिमेंट्स के बीच में Relation नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा है, अगर ऐसा है एंड बेटा आप लोगों को क्या दिया जा रहा है, एंड बोला जा रहा है इसके साथ कि सर ए कॉमा बी भी Relation में है और इसके साथ बेटा बी कॉमा सी भी Relation में है, देन इट इंप्लाइज दैट बेटा ए कॉमा सी जो होगा वो Relation में होना चाहिए। ऐसे Relation को हम लोग बोलेंगे बेटा ट्रांजिटिव Relation. कैसा बोलेंगे? ट्रांजिटिव Relation इसका नाम हम लोग देंगे, ठीक है। चलिए यहां तक बात समझ में आ जाती है। अब इनको एग्जाम्पल्स के माध्यम से हम आपको समझाऊंगा। ये ट्रांजिटिव Relation को प्रूव करना हमारे लिए सबसे मुश्किल काम होता है कुछ क्वेश्चंस के अंदर, बाकी ये दोनों तो बड़े आराम से प्रूफ हो जाते हैं, बहुत आराम से प्रूफ हो जाते हैं। डेफिनेशंस मैंने लिख दिए, रिफ्लेक्सिव क्या होता है, आइडेंटिटी और रिफ्लेक्सिव के बीच में डिफरेंस क्या होता है, सिमेट्रिक क्या होता है, ट्रांजिटिव क्या होता है। सर सिमेट्रिक दो एलिमेंट्स, दो अनइक्वल एलिमेंट्स का रिवर्स इमेज भी होना चाहिए। और ट्रांजिटिव, अगर एक से दो और दो से तीन जा रहे हैं तो एक से तीन जाने का रास्ता भी हमारे पास होना चाहिए। This is transitive relation. चलें आगे चलते हैं सर, इसका इस्तेमाल करके अब हम लोग जाएँगे इक्विवैलेंस Relation के अंदर। इक्विवैलेंस Relation क्या कहता है सर? एक ऐसा Relation जो सिमेट्रिक भी हो, ट्रांजिटिव भी हो और रिफ्लेक्सिव भी हो। यानी जो तीन टाइप के Relations हम लोगों ने मेजरली पढ़े, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव, ये तीनों Relations अगर किसी Relation में तीनों की प्रॉपर्टीज वेरीफाई होती है तो ऐसे Relation को हम लोग इक्विवैलेंस Relation कहते हैं, समतुल्य संबंध इसे कहा जाता है। इसके अंदर होता क्या है बेटा, ध्यान से देखना, क्या ये एक इक्विवैलेंस Relation है? हमें चेक करना है सर, सबसे पहले चेक करना है क्या ये एक इक्विवैलेंस Relation है। तो मैंने आपसे क्या-क्या बातें बोली थी, जरा ध्यान से देखना कि सर पहली चीज, for all a, for all a belonging to A there exist, there exist, there exist a comma a belongs to R. क्या हर एक एलिमेंट के लिए, हर एक एलिमेंट के लिए सेम एलिमेंट के साथ मैपिंग हो रही है? हाँ सर, सेम एलिमेंट के साथ मैपिंग हो रही है हर एक एलिमेंट के लिए। तो सर अगर ऐसा हो रहा है तो मैं बोलूँगा कि सर ये Relation कैसा है, ये Relation रिफ्लेक्सिव है। ये कैसा Relation है बेटा? ये रिफ्लेक्सिव है। यहाँ पर हम लोग लिख देंगे कि दिस इज ट्रू, ये रिफ्लेक्सिव है। दूसरे केस में आ जाइए मेरे दोस्त, दूसरे केस में आप बोलेंगे सर हमेशा इक्वल एलिमेंट्स के ही मैपिंग हो रही है, अनइक्वल एलिमेंट्स की मैपिंग नहीं हो रही है, तो मुझे इसे चेक करने की जरूरत नहीं है, मैं इसे डायरेक्टली बोलूँगा कि सर ये सिमेट्रिक भी है, ये सिमेट्रिक भी हो जाता है सर। तीसरे केस में आ जाइए बेटा ट्रांजिटिव में, सर इसमें भी अनइक्वल एलिमेंट्स की मैपिंग नहीं हो रही है, क्या करें, जबरदस्ती कर दें, नहीं हो रही है तो मैं इसमें भी चेक नहीं करूँगा और मैं बोलूँगा कि सर ये भी ट्रांजिटिव बन जाता है। और अगर ये ट्रांजिटिव, सिमेट्रिक और रिफ्लेक्सिव तीनों हैं तो सर मैं इन तीनों का सम अप करके क्या बोलूँगा कि सर ये एक तरीके का इक्विवैलेंस Relation है। कैसा Relation है बेटा? ये एक तरीके का इक्विवैलेंस Relation है, यानी कि सर एक आइडेंटिटी Relation, ये एक तरीके का आइडेंटिटी Relation है ना सर। आइडेंटिटी Relation इक्विवैलेंस होता है? हाँ सर होता है। देखिए ना तीनों बातें साबित हो गई हैं, तीनों है ना, रिफ्लेक्सिव भी होता है, ट्रांजिटिव भी होता है और सिमेट्रिक भी होता है। तो सर एक आइडेंटिटी Relation इक्विवैलेंस होता है? हाँ सर होता है, ये बात अभी साबित करी है। चलिए दूसरे वाले एग्जाम्पल में देखते हैं सर। दूसरे वाले एग्जाम्पल में अगर मैं चेक करूँगा तो आप कहेंगे सर देखो वन की मैपिंग वन से हो रही है, टू की मैपिंग टू से हो रही है, थ्री की मैपिंग थ्री से हो रही है, फोर की मैपिंग फोर से हो रही है। तो सर सबसे पहले तो इसने मुझे बोल दिया कि ये रिफ्लेक्सिव है, ये रिफ्लेक्सिव है, क्योंकि सर हर एक एलिमेंट की, हर एक एलिमेंट से, सॉरी, हर एक अपने आइडेंटिकल एलिमेंट के साथ मैपिंग हो रही है, तो रिफ्लेक्सिव है।
नेक्स्ट सर अनइक्वल एलिमेंट्स की बात करें तो टू की मैपिंग सर फोर से हो रही है, टू की मैपिंग फोर से हो रही है, तो क्या सर फोर की मैपिंग टू से हो रही है? हाँ सर, अनइक्वल एलिमेंट्स में टू की मैपिंग फोर से हो रही है तो फोर की मैपिंग टू से हो रही है, और कहीं पर अनइक्वल एलिमेंट्स की मैपिंग नहीं हो रही है, तो सर इसने सिमेट्रिक को पास कर दिया। आप बोलोगे हाँ सर इसने सिमेट्रिक की डेफिनेशन को भी पास कर लिया। फिर बेटा मैं ट्रांजिटिव की बात करूं तो ट्रांजिटिव के केस में जरा समझना, ट्रांजिटिव के केस में मैंने क्या बोला था कि सर ए जो है, ए जो है, ध्यान से देखना बेटा, ए जो है वो बी से डिफरेंट होना चाहिए और बी जो है वो सी से डिफरेंट होना चाहिए। तो सर इसने ये कहा कि सर अगर मेरा टू कॉमा फोर जो है वो Relation में है एंड बेटा फोर कॉमा टू भी Relation में है, फोर कॉमा टू भी Relation में है, तो क्या सर मैं टू से डायरेक्टली टू जा सकता था? सर मैं टू से टू अगर जाता तो क्या टू कॉमा टू Relation में है? तो आप बोलोगे सर हाँ है तो सही, टू से टू भी तो Relation में है ना बच्चे, और अगर टू से टू Relation में है तो सर मैं इसे भी ट्रू बोल दूंगा, यानी सर ये भी क्या हो गया, ये भी एक तरीका है इक्विवेलेंस Relation हो गया, है ना, ये भी एक तरीके से इक्विवेलेंस Relation हो गया ना बच्चा, हो गया सर, टू से टू हो गया, फोर से फोर भी हो गया बेटा, फोर से फोर भी इसमें आ रहा है, तो सर ये भी ट्रांजिटिविटी शो कर रहा है। आगे चलते हैं, तीसरे एग्जाम्पल को थोड़ा सा एग्जामिन करने की कोशिश करते हैं। इधर ध्यान से देखेंगे बच्चे, इधर आप बोलोगे कि सर वन से वन की मैपिंग हो रही है, टू की टू से मैपिंग हो रही है, थ्री की थ्री से हो रही है, चार की चार से हो रही है, यानी सर इसने रिफ्लेक्सिव को तो हाँ कर दिया। इसने क्या कर दिया सर, इसने रिफ्लेक्सिव Relation को हाँ कर दिया। चलिए सर अनइक्वल एलिमेंट्स को ध्यान दो कि वन की मैपिंग सर टू से हो रही है, तो क्या टू की मैपिंग वन से हो रही है? नहीं सर, वन की मैपिंग टू से तो हो रही है, टू की मैपिंग थ्री से वन से नहीं हो रही है, नहीं हो रही है ना सर। तो इस तरीके के Relation में हमने बोला कि सर वन की टू से हो रही है, इधर ध्यान से देखना बेटा, वन की टू से मैपिंग हो रही है, यानी वन और टू जो है वो Relation का एक एलिमेंट है, but but sir two comma one जो है वो Relation में एलिमेंट नहीं है, तो सर मैं इसे यहां से बोल दूंगा कि सिमेट्रिक इसका फॉल्स हो गया। ये क्या हो गया बेटा, ये सिमेट्रिक जो है फॉल्स हो गया सर, ये सिमेट्रिक Relation नहीं है, और अगर ये सिमेट्रिक नहीं है तो मैं इसे यहाँ बोल दूंगा बेटा नॉट इक्विवेलेंस Relation. ये एक तरीके का इक्विवेलेंस Relation नहीं है, क्योंकि सर किसी इक्विवेलेंस Relation में ये तीनों तरीके के Relation हाँ होने चाहिए, ट्रू में आंसर होना चाहिए, तीनों टाइप के Relation होने चाहिए। ट्रांजिटिविटी अगर आप चेक करेंगे तो आप देखिए बेटा ट्रांजिटिविटी यहां पर आपको दिख सकती है। कैसे दिख सकती है जरा ध्यान से देखेंगे मेरे बच्चे, आपको दिखेगा कि सर वन की मैपिंग देखो टू से हो रही है, टू की मैपिंग सर थ्री से हो रही है, तो क्या वन की मैपिंग थ्री से हो रही है? आप बोलोगे हाँ सर हो तो रही है। यानी आप क्या कहोगे सर ट्रांजिटिविटी की अगर मैं बात करूं तो आप कहोगे सर वन की मैपिंग थ्री से हो रही है, टू से हो रही है, टू से हो रही है, और सर टू की मैपिंग किससे हो रही है? थ्री से हो रही है। तो क्या सर डायरेक्टली वन की मैपिंग थ्री से हो रही है? आप बोलोगे सर हाँ हो तो रही है। इसका मतलब ये ट्रांजिटिविटी को क्या बोलता है सर? हाँ बोलता है। ट्रांजिटिविटी को ये हाँ बोलता है, ट्रू बोल देता है। लेकिन सर ये ट्रांजिटिव और रिफ्लेक्सिव तो है, लेकिन इक्विवेलेंस क्यों नहीं है? क्योंकि ये रिफ्लेक्सिव Relation के बाद सिमेट्रिक Relation को फॉल्स बोल रहा है कि ये सिमेट्रिक नहीं है, तो हम लोग इसे इक्विवेलेंस नहीं बोलेंगे, ट्रांजिटिव और रिफ्लेक्सिव जरूर बोल सकते हैं। I hope this is clear to everyone कि हमें चेक करना पड़ेगा रिफ्लेक्सिव कब है, सिमेट्रिक कब है, ट्रांजिटिव कब है, उसी बेसिस पे हम लोग आंसर कर पाएँगे। डन है? चलें आगे चलते हैं बेटा, यहाँ से यहाँ से आगे चलते हैं। इनवर्स Relation क्या होता है बेटा? ये बहुत ही हलवा सी चीज होती है, बहुत आसान चीज होती है। जैसे बेटा आपने वन की मैपिंग बेटा ए के साथ करी है, है ना, तो आप इनवर्स Relation में अगर आप इसे बोलते हो कि सर ये Relation आर है, तो आप इसे क्या बोलोगे? आप इसे इनवर्स Relation आर इनवर्स बोलोगे। सर अगर वन की मैपिंग ए से कर रहे हो तो आप इसका उल्टा बेटा ए की मैपिंग क्या कर दोगे? वन से कर दोगे। इधर बेटा टू की मैपिंग बी से भी हो रही है, सी से भी हो रही है, तो इधर बी की मैपिंग बेटा टू से और सी की मैपिंग बेटा टू से कर दोगे, ठीक है। इधर थ्री की मैपिंग सर डी से हो रही है, तो इधर आप डी की मैपिंग बेटा थ्री से कर दोगे, है ना। सर इधर फोर की मैपिंग डी से और ई से दोनों से हो रही है, तो ई और डी की मैपिंग बेटा फोर से कर दोगे, यानी आपको उल्टा, बिल्कुल उल्टा रिवर्स इमेज आप लोगों को बनाना है, रिवर्स Relation बनाना है। तो रिवर्स Relation जब आप बना दोगे तो वो हमारा इनवर्स Relation हो जाएगा। अगर मैं इसे रोस्टर फॉर्म में लिखने की कोशिश करूं तो आर सेट हमारे पास कितना आ रहा है बेटा? आर सेट आ रहा है one A two B two C, one A two B two C, ठीक है, three D four D four E, three D four D and four E. बेटा इसका इनवर्स अगर आप लोग मेरे दोस्त बनाना चाहते हो तो पता है क्या करना है, आपको एलिमेंट्स को बस उलट कर लिख देना है। उलट कर लिख देना है मतलब सर ऐसे, जैसे अगर आप इनवर्स Relation बनाना चाहते हो तो वन ए को बेटा आप लोग उलट कर लिख दोगे ए वन, टू बी को आप लोग उलट कर लिख दोगे बी टू, टू सी को सी टू, थ्री डी को डी थ्री, फोर डी को बेटा डी फोर और फोर ई को बेटा ई फोर लिख दोगे। ये आपका इनवर्स Relation बन जाएगा उतनी ही आसानी के साथ। Very easy concept, very easy तरीका है इसको निकालने का, मुझे नहीं लगता कि इसमें इससे ज्यादा समय देने की जरूरत है। It is very very easy, ठीक है। चलते हैं आगे, चलते हैं बेटा आगे। हमारे पास Composition of Relation है। Now this is really very important, जो आपके लिए जरूरी है। इससे सवाल आ चुका है, दो बार सवाल आया है पूरे दस सालों के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, तो क्या पता इस बार आ जाए। तो पोटेंशियल क्वेश्चन जरूर है, जरा ध्यान से देखें इसमें क्या होता है। इसमें यह होता है कि बेटा अगर मान लीजिए आपको, मैं वो परमुटेशन वाला अपना पुराना एग्जांपल यूज करूंगा, है एक बच्चे ने बोला था कि सर हर बार आप अंडमान ही क्यों जाना चाहते हो, बेटा मन है मेरा, जाऊंगा, मैं तो जाऊंगा अंडमान, आप भी चलो, चले, ठीक है। वही एग्जाम्पल लेते हैं कि बेटा आपको इन दी एंड अंडमान जाना है, सपोज करो। अब आप दिल्ली से मुंबई जाकर अंडमान जाओ, या दिल्ली से पुणे जाकर आप अंडमान जाओ, या फिर दिल्ली से चेन्नई जाकर अंडमान जाओ, आप जा कहाँ रहे हो? दिल्ली से अंडमान जा रहे हो। अब आप बीच में कौन से रास्ते पर रुक कर जा रहे हो, दैट डजेंट मैटर। यहां पर हम लोग कॉम्पोजिशन में यही वाला खेल खेल रहे होते हैं। जरा ध्यान से देखना। सपोज मैं एग्जाम्पल को इस तरीके से लेकर चलता हूं ताकि आपको एक अलग से फीलिंग आए, कैसी कि सर हम लोग दिल्ली से मुंबई गए, फिर हम लोग मुंबई से कहां चले गए, अंडमान चले गए। तो सर अगर मैं डायरेक्टली जाता तो मैं दिल्ली से अंडमान जाता, मैं कहां जाता, दिल्ली से अंडमान जाता ना। तो इसीलिए बेटा Relation क्या हो गया सर, दिल्ली से एंड रिजल्ट क्या आया, अंडमान आया। अब बीच में मुंबई रुके मत बताओ किसी को। कॉम्पोजिशन यही कह रहा है कि सर अगर मैं इधर से ध्यान दे देखना कि सर अगर मैं वन से एक्स ला रहा हूं आंसर और फिर एक्स से आंसर मैं बी ला रहा हूं, तो इस एक्स को बीच में से हटा दो, यानी वन से मैं क्या ला रहा हूं सर, बी ला रहा हूं, वन से मैं बी ला रहा हूं, तो इसीलिए वन और बी यहां पर रिलेट हो गए। सिमिलरली सर टू से मैं जेड ला रहा हूं, मैं जेड से डी ला रहा हूं, तो सर टू से जेड गए, जेड से सर डी गए, तो इसलिए टू का मैपिंग किससे हो गया सर, डी से हो गया, डायरेक्टली टू का मैपिंग डी से हो गया। ठीक है, इधर देखते हैं सर, आगे देखते हैं सर, ये देखो थ्री से वाई हो गया सर, ये वाई से ए हो गया, यानी सर पहले मैं थ्री से वाई गया, फिर वाई से सर ए गया, तो इसलिए थ्री से सीधा मैं ए जा रहा हूं। अच्छा ऐसे चल रहा है क्या? बिल्कुल ऐसे चल रहा है बेटा, बिल्कुल ऐसे चल रहा है, है ना। और इसी के साथ सर अगर मैं फोर से डब्ल्यू गया, मैं डब्ल्यू से सी गया, यानी सर मैं फोर से डब्ल्यू जाके डब्ल्यू से सी जा रहा हूं, तो मैं सीधा फोर से सी चले जाता तो भी सेम ही रिजल्ट आता। यही खेल चल रहा है। तो बेटा इसको हम लोग बोलते हैं, सपोज करो इस Relation को हम लोग बोलते हैं आर वन Relation, इस Relation को बोलते हैं हम लोग आर टू Relation. तो बेटा यहां पर जो Relation पहले था उसको आप लोग पहले इधर लिखोगे और फिर उसका Composition बेटा आर टू से लिखोगे। यानी जो सबसे पहले Relation में वैल्यू डली थी बेटा, जो भी आपने वैल्यू डाली थी, सपोज आपने पहली कौन सी वैल्यू डाली थी, आपने वन डाली थी, तो Relation वन के अंदर बेटा आपने जब वन डाली, Relation वन के अंदर जब आपने वन डाला तो वन से बेटा एक्स आया, है ना सर। फिर एक्स से क्या आया, एक्स से आपके पास बेटा बी आया, यानी अब मेरा जो फाइनल आंसर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा सर, इस Composition में अगर मैं आपसे ये पूछूं कि इसका आंसर क्या हो जाएगा तो आप बोलोगे सर बी हो जाएगा, क्योंकि इनडायरेक्ट आपने जब Relation वन में वन डाला तो उससे मेरे पास आंसर क्या आया, एक्स आया, और फिर एक्स डाला तो एक्स से हमें बी आया, तो सर जब मैं इस Composition में वन डालूंगा तो मेरा आंसर डायरेक्टली बी आएगा, है ना।
बी आएगा। यानी सर अगर मैं इस चीज को इरेज करके प्रॉपरली सारी वैल्यूज लिखने की कोशिश करूं, है ना, सो प्रॉपरली सारी वैल्यूज लिखने की कोशिश करूं तो आप मुझे बोलोगे कि sir R two O R one में वन डालेंगे तो कितना आएगा सर, बी आएगा। R two O R one में अगर मैं टू डालूंगा तो आंसर क्या आएगा सर, टू से जेड, जेड से डी, यानी डी आ रहा है। Sir R two O R one में अगर मैं थ्री डालूंगा तो क्या हो जाएगा सर, थ्री से वाई, वाई से ए, यानी आंसर ए आने वाला है। और R two O R one में अगर मैं फोर डालूंगा तो सर फोर से डब्ल्यू, डब्ल्यू से सी, यानी सी आने वाला है। ये हमारे पास आंसर हो जाएगा। अब कोई बच्चा अगर मेरे से ये पूछता है, क्या पूछता है सर, क्या पूछता है कि सर क्या R one O R two की वैल्यू भी निकाल सकते हैं? बेटा पर्टिकुलरली इस क्वेश्चन में नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि मैपिंग हमें are to से आर वन के हिसाब से नहीं दी गई है। कैसे देखना कि सर एक्स से बी अगर मैं जाता हूं, एक्स से बी, तो सर यहां तो बी एलिमेंट है ही नहीं ना, तो मैं आगे कैसे जाऊं आर वन में, मैं आर वन में आगे नहीं जा सकता। तो सर एक्स से बी होता और यहां पर भी बी से एलिमेंट रिलेट होते तो ही मैं आगे जा सकता था, वरना नहीं जा सकता। तो यहां पर बेटा अगर मैं are to में एक्स डालता हूं तो यहां पर मेरे पास नॉट डिफाइंड है, मेरे पास ऐसी कोई वैल्यू नहीं है जिससे मैं आंसर कर पाऊं। तो ये अपने पास कॉन्सेप्ट हो रहा है कि सर इस वाले रिलेशंस के अंदर R two O R one तो निकल सकता है, लेकिन R one O R two नहीं निकल सकता। आर वन और are to का जो कॉम्पोजिशन है ये भी हम लोगों को थोड़ा सा ध्यान रखना है। I hope this is clear, ये बात भी समझ में आ गई है। अब चलते हैं इसका हम लोग कुछ रिजल्ट्स को याद रखने के लिए। रिजल्ट्स क्या है बेटा, ये डायरेक्टली आप लोगों को याद रखने हैं, जितना डायरेक्टली आप याद रख सकते हो उतना फायदे में रहोगे। ये हम पहले ही बता चुके हैं कि number of relation from A to B से टू की power N A into N B यानी टू की पावर एम एन हो जाएगा। Number of binary relation two की पावर एन स्क्वायर हो जाएगा। Number of reflexive relations on A बेटा टू की power n square minus n. Number of symmetric relations on A two की power n n plus one by two, और number of anti symmetric relations बेटा टू की पावर एन मल्टीप्लाई थ्री की power n n minus one by two हो जाता है। ठीक है, तो ये कुछ रिजल्ट्स आप लोग डायरेक्टली याद रखेंगे सो that आप लोगों को कहीं पर भी अप्लाई करना पड़े तो आप लोग आंसर कर सकते हो। लास्ट वाला जो एंटी सिमेट्रिक बेटा, इसके ऊपर बहुत ही ज्यादा मतलब हम लोग फोकस नहीं करने वाले हैं, क्योंकि आज तक एक भी क्वेश्चन एंटी सिमेट्रिक पे नहीं आया है, लेकिन स्टिल एक फॉर्मूला है तो मैंने आप लोगों को लिखवा दिया है, आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं, याद करना चाहें याद भी कर सकते हैं। डन है, चलें अब हम लोग यहां से क्वेश्चंस की शुरुआत करेंगे। सारी चीजों को समअप करने के बाद अब क्वेश्चंस पे अप्लाई करेंगे कि कौन सी क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे गए हैं। चले देखते हैं, सबसे पहला सवाल यहां पर क्या बोल रहा है कि सर लेट कर लो A B C D, B let कर लो sir X Y Z, what is the number of elements in N A cross B. ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है बेटा, अगर किसी धोखे में रहोगे तो बेकार है, है ना, ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। मैं ये बताना चाहता हूं कि कितने आसान आसान सवाल पूछे जाते हैं। एन ए क्रॉस बी पूछ रहा है कि कितने number of elements A cross B में होंगे सर, कितने, तो आप बोलोगे sir N A into N B कर देना।
तो एन ए कितना है सर? एन ए हमारे पास चार है, एन बी कितना है सर? तीन है, तो टोटल में सर बारह आंसर आना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी को टिक लगा के बेटा आगे चल देंगे, है ना, खत्म आंसर, बिल्कुल आंसर खत्म। नेक्स्ट सर, नेक्स्ट क्या बोल रहा है सर? अगर A is the relation on set R, बेटा ऑन सेट आर मुझे क्या बता रहा है सर? बाइनरी Relation बता रहा है, ये साफ साफ बता रहा है कि सर ये एक बाइनरी Relation है, यानी कि हमारा जो Relation है वो रियल नंबर से रियल नंबर में जा रहा है। जो Relation है वो रियल नंबर से रियल नंबर में जा रहा है। Which one of the following is correct? Sir देखो इस बार ये आर जो है ना, ये आर आपको क्या डिनोट कर रहा है मेरे दोस्त? यहां पर आर आपको डिनोट कर रहा है रियल नंबर से। आर कौन है बेटा? आर यहां पे रियल नंबर से डिनोट कर रहा है। क्वेश्चन यूपीएससी ने सिर्फ बच्चे को कंफ्यूज करने के लिए, ये मैं नहीं कर रहा हूं बेटा, ये मेरे कर्म नहीं है, ये यूपीएससी के कर्म है कि बच्चा इस Relation को आर पढ़े या फिर इस आर को Relation पढ़े या रियल नंबर पढ़े। तो यहां आपको अपनी बुद्धि का जोर लगाना होगा कि सर अगर सेट आर लिखा गया है तो Relation सर एक सेट तो होता है, लेकिन जब मैं किसी Relation को डिफाइन करता हूं तो वो वाला आर मेरा रियल नंबर को रिप्रेजेंट करेगा, Relation को नहीं। तो यहां यूपीएससी चाहता है कि आप लोगों को क्या इस बात का ज्ञान है कि हम इसे कब Relation पढ़ें, कब इसे आ, आ, कब इसे रियल नंबर पढ़ें। तो सीधी सी बात है, इसने मुझे यहां पर कुछ बातें बता दी। कौन सी बातें बता दी बेटा? इसने मुझे बता दिया कि यहां पर Relation कौन है बेटा, यहां पर Relation आर नहीं है इस बार, यहां Relation जो है वो सर ए है और इसे ऑन आर डिफाइन किया गया है, यानी अब जो आर है बेटा वो कौन हो जाता है? रियल नंबर्स का सेट हो जाता है। कौन हो जाता है? रियल नंबर्स का सेट। यानी अगर मैं इसको नोटेशन के फॉर्म में डिफाइन करना चाहूं तो सेट जो Relation ए है बेटा वो कहां से कहां तक मैप हो रहा है सर? रियल नंबर से रियल नंबर पर मैप हो रहा है। अब अगर सर ये Relation है तो ये Relation क्या होगा सर? सबसेट होगा ना किसका? आर क्रॉस आर का सबसेट होगा कि नहीं होगा डेफिनेशन की बेसिस पे? तो सर अगर ये Relation ए है तो ये आर क्रॉस आर का सबसेट होगा। So option number C is the correct answer. ये था बेटा कॉमन बेसिक कॉन्सेप्ट्स के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है, जहां बच्चा को लगता है कि सर मुझे सब आता है और ऐसे क्वेश्चंस पे वो हार जाता है कि सर ये क्या पूछ लिया। आपके तारों को अंदर तक झंझोड़ने के लिए ऐसे सवाल बनाए जाते हैं जहां कंफ्यूजन ज्यादा होता है लेकिन क्वेश्चन एकदम हलवे लेवल का होता है, बिल्कुल आसान। देख लो अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर थे तो ये क्वेश्चन ऑप्शन सी लगाने में कितनी देर लगनी थी? वन और टू सेकेंड, बस उतना भी जितना आपको टिक मारने में लगता होगा, है ना, उतना ही। चलें अगला सवाल। सर नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि A and B are two non empty sets having elements in common, then what is the number of common elements in set A cross B and B cross A?
बेटा देखो ये कह रहा है कि सर मान लो सेट ए के अंदर हमारे पास या वन रखा है या टू रखा है या थ्री रखा है या फोर रखा है। सेट बी के अंदर मैं क्या बोलता हूं कि सर सेट बी के अंदर यहां पर ए रखा है, टू रखा है, थ्री रखा है और सी रखा है। क्या रखा है? बी रखा है। सपोज करो बी रखवा देता हूं, मैं ऐसे बना रहा हूं। तो इसमें कॉमन एलिमेंट्स कौन कौन से हैं सर? कॉमन एलिमेंट्स टू थ्री हैं। कॉमन एलिमेंट्स कितने हैं सर? टू थ्री हैं मेरे बच्चे, टू थ्री हैं। तो आप कहोगे कि सर इन टू थ्री से बनने वाले जो भी एलिमेंट्स होंगे, जैसे जरा ध्यान से देखना कि सर जब मैं ए क्रॉस बी बना रहा हूंगा, ए क्रॉस बी, तो उस ए क्रॉस बी से sir two two element belong करेगा, हाँ, टू थ्री एलिमेंट बिलोंग करेगा, हाँ, थ्री टू एलिमेंट बिलोंग करेगा, हाँ, और थ्री थ्री एलिमेंट बिलोंग करेगा। आप कहोगे हाँ सर ये चारों एलिमेंट्स ए क्रॉस बी में बिलोंग करेंगे। लेकिन जब मैं इसको उल्टा बना रहा हूँ, बी क्रॉस ए बना रहा हूँ, तब भी तो बेटा टू टू बिलोंग करेगा, टू थ्री बिलोंग करेगा, थ्री टू बिलोंग करेगा और थ्री थ्री भी बिलोंग करेगा, है ना, थ्री थ्री भी बिलोंग करेगा। यानी सर, यानी ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए में कितने एलिमेंट्स कॉमन आ गए सर? एक, दो, तीन, चार, चार एलिमेंट्स कॉमन आए। क्यों? क्योंकि सर इनके अंदर दो दो एलिमेंट्स कॉमन थे, तो दो दो एलिमेंट्स कॉमन थे और चार एलिमेंट्स आंसर आ गए। तो बेटा ये याद रखना कि अगर तीन तीन एलिमेंट्स होते तो तीन तिया नौ होता, चार होते तो चार चौक सोलह होता, यानी इधर से चार और इधर से चार आपस में क्रॉस होते तो सोलह एलिमेंट्स बनाते। यानी सर अगर n number of elements common है, n elements कॉमन है, तो सर ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए में एन स्क्वायर एलिमेंट्स कॉमन होंगे। So option number B is the correct answer. थोड़ा सा कॉमन सेंस, थोड़ा सा अगर आप आइडिया लगाते हैं तो बड़ी आसानी से आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं कि अगर ए और बी में एन कॉमन एलिमेंट्स हैं तो ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए में उन्हीं एन एलिमेंट्स का एन एलिमेंट्स के साथ क्रॉस मैपिंग कराओगे तो एन स्क्वायर एलिमेंट्स कॉमन हो जाएंगे। डन। चलो अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है sir? If A B C are non empty subsets of such that A intersection B C is phi, then what is A cross B intersection C cross B? बेटा किसकी नजर तेज, चील की निगाह के साथ एकदम देखना है बेटा, चील की निगाह के साथ कि सर ये लिखा हुआ है A intersection B, A cross B intersection C cross B लिखा हुआ है। सर डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ का अगर मैंने उल्टा किया तो ये क्रॉस बी बेटा बाहर आ जाएगा और ए इंटरसेक्शन सी इधर रह जाएगा, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ का उल्टा। Sir A intersection B C कितना है सर? ए इंटरसेक्शन सी हमें फाइव दिया गया है और फाइव का क्रॉस अगर मैं बी के साथ करूंगा तो बेटा मेरे पास फाइव आएगा। और देखो कितने प्यार से एक सिंपल सी प्रॉपर्टी के ऊपर कितना प्यारा सा क्वेश्चन बना दिया, डिस्ट्रीब्यूटिव और एम्प्टी सेट के साथ क्रॉस प्रोडक्ट में क्या Relation आता है, Cartesian Product में क्या Relation आता है, उसके ऊपर एक बहुत ही सुंदर सा और बेहतरीन सवाल पूछ लिया गया है, है ना? मस्त था, बढ़िया। चले अगले सवाल, नेक्स्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है कि sir a relation R is defined on the set N, set N of natural numbers. देखो बेटा ऑन सेट ऑफ लिखा हुआ है, on the set of natural numbers, तो आप समझ गए कि सर इस Relation को एन नेचुरल नंबर से एन नेचुरल नंबर पर ही डिफाइन किया गया, ये एक बाइनरी Relation है जहां पे एक्स और वाई का Relation दे रखा है कुछ ऐसे। कैसे दिया हुआ है कि sir x square minus four x Y plus three Y square, ये हमें डेफिनेशन दी गई है कि ये जब तक जीरो नहीं होगा तब तक सर ये Relation नहीं होंगे, रिलेटेड एलिमेंट्स नहीं होंगे। तो चलिए चेक करते हैं बेटा, चेक करते हैं सर। सबसे पहले रिफ्लेक्सिव के लिए चेक करते हैं, ठीक है, ट्रू और फॉल्स में आंसर करेंगे कि रिफ्लेक्सिव है या नहीं है। तो रिफ्लेक्सिव के लिए टेस्ट करते हैं। रिफ्लेक्सिव के लिए सर दोनों एलिमेंट सेम होने चाहिए, यानी x का Relation x के साथ करूंगा तो यहां पर हो जाएगा सर x का स्क्वायर माइनस फोर एक्स का स्क्वायर प्लस थ्री एक्स का स्क्वायर। सर सब बराबर जीरो होता है? हाँ सर होता है, इसका मतलब ये ट्रू बोल रहा है। ये क्या बोल रहा है सर? ये ट्रू बोल रहा है कि सर सब जीरो होता है। दूसरे में बेटा ध्यान से देखना, अगर मैं सिमेट्रिक की बात करूं, मैं सिमेट्री की बात करूं तो बेटा सिमेट्री में आप ध्यान दोगे कि सर अगर एक्स आर वाई जो है वो हमारे पास एक्स स्क्वायर है, x R y x square minus four x y plus three y square बराबर जीरो है, तो क्या आप ये बोल सकते हैं कि सर why are x यानी इसकी रिवर्स बिल्कुल उल्टी हुई इमेज को अगर मैं बात करूं तो why are x क्या हो जाएगा बेटा, x की जगह y और y की जगह x रख देंगे, तो ये y square minus four y x plus three x square बन जाएगा। सर ये जीरो होगा इस बात की गारंटी नहीं ले सकते हम लोग। कैसे सर, थोड़ा प्रूव करके बता देते तो भला होता है ना, भला हो जाएगा मेरा। दुआओं में याद रखोगे? चलो बताना मेरे को कि कितनी दुआ देते हो, है ना, कमेंट सेक्शन में आप लोग बताओगे कि कितनी दुआ मिलती है। चलो सर अगर ये मैं इसे फैक्टराइज करने की कोशिश करूं तो बेटा आप इसे फैक्टराइज कर सकते हो x minus three y, x minus three y और x minus Y में आप फैक्टराइज कर सकते हो। तो आप यहां से बोलोगे सर या तो x बराबर थ्री वाई हो जाए या फिर सर x बराबर y हो जाए। ये दो रिलेशंस आप लोगों को मिलते हैं मेरे दोस्त, है ना, मिलते हैं ना कि सर x बराबर या तो थ्री वाई हो जाए या तो सर x बराबर y हो जाए। सर सिमेट्रिक की कंडीशन के लिए हम लोग क्या बोलते हैं कि दोनों नॉन इक्वल एलिमेंट्स यानी सेम एलिमेंट्स नहीं होने चाहिए, नॉन इक्वल एलिमेंट्स के लिए हमें बात करनी होती है, तो हम लोग इस वाली कंडीशन को स्किप कर देंगे कि सर इसके बारे में बात मत करो, बात किसके बारे में करो, x बराबर थ्री वाई। बेटा अगर x बराबर थ्री वाई है तो मुझे बताइए क्या y बराबर थ्री एक्स होगा, y बराबर थ्री एक्स होगा? अगर x बराबर थ्री वाई है तो क्या y बराबर थ्री एक्स होगा? सर y बराबर तो x अपॉन में थ्री होगा ना, थ्री एक्स कैसे हो जाएगा? नहीं होगा। तो सर यहां पर अगर आपने नो लिख दिया यानी सर सिमेट्रिसिटी फॉलो नहीं कर रही है, तो यहां पर मैं फॉल्स लिख दूंगा कि सर ये हमारे पास नहीं वेरीफाई कर रहा है। रिफ्लेक्सिव है लेकिन सिमेट्री नहीं है। क्या इतने में हमारे सारे आंसर आ जाते हैं? रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्री बोल रहा है तो ये आंसर गलत।
रिफ्लेक्सिव है, नॉट ट्रांजिटिव बोल रहा है, रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक बोल रहा है गलत, रिफ्लेक्सिव बोल रहा है और नीदर सिमेट्रिक। अब मुझे बी और डी में से कंफ्यूजन है, इस बात का कंफ्यूजन कौन क्लियर करेगा? सर सी ऑप्शन क्लियर करेगा, मतलब ट्रांजिटिव अगर निकालेंगे तो वो क्लियर करेगा। चलिए ट्रांजिटिविटी की बात करते हैं। ट्रांजिटिविटी में अगर मैं ये बोलता हूं कि सर नॉन इक्वल एलिमेंट्स की बात की गई है तो x बराबर y को यहां भी इग्नोर करें, है ना, यहां भी इग्नोर करें। हम लोग बोलते हैं सर लेट कर लो कि x बराबर थ्री वाई है एंड बेटा x बराबर थ्री वाई है तो y बराबर थ्री जेड है। इसी वाली इक्वेशन का Relation है ना बेटा ये, इसी इक्वेशन को जब आपने सिंप्लीफाई किया तो यहीं से तो रिजल्ट्स को यूज करेंगे, बार बार कर रहे हैं। सर अगर x बराबर थ्री वाई मान लेते हैं और y बराबर थ्री जेड मान लेते हैं तो इसका मतलब सर ये वाली Relation को ये इंप्लाई कर रहा है। सर अगर इंप्लाई कर रहा है तो मुझे खुद से बताइए क्या इसका मतलब सर x और z के बीच में भी सेम Relation होगा? क्या x बराबर नाइन जेड होगा या फिर या फिर बेटा x बराबर थ्री जेड होगा? तो आप बोलोगे सर ये वाला ट्रू स्टेटमेंट हो जाएगा, x बराबर नाइन जेड होगा, ये वाला सर फॉल्स स्टेटमेंट हो जाएगा, ये गलत है, x बराबर थ्री जेड नहीं हो सकता। और सर नहीं हो सकता तो मैं यहां पर बोलूंगा सर ट्रांजिटिविटी भी फॉल्स हो जाती है, यानी ट्रांजिटिव Relation यहां पर हमारा मना हो जाता है, this is also false. Sir अगर ये भी फॉल्स है तो सिर्फ ये रिफ्लेक्सिव को ट्रू कर रहा है, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव को मना कर रहा है, तो हम बोलेंगे कि सर ये ट्रांजिटिव हाँ कर रहा है तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। So option number D is the correct answer, जहां पर बोल रहा है कि सर रिफ्लेक्सिव है लेकिन सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव दोनों नहीं है, है ना। बढ़िया, चकाचक हुआ। थोड़ा सा मेहनत का काम है बेटा, लेकिन ये अच्छा सवाल है, इसीलिए मैं इसे खास कर चुनकर लाया कि कुछ क्वेश्चन तो थोड़े से क्रिटिकल होंगे ना बेटा। हलवा, सारी चीजें हलवा डाल दोगे तो सारे ही बच्चे सिलेक्ट हो जाएंगे, सारे ही बच्चे सिलेक्ट हो जाएंगे तो किस किस को चुना जाएगा, है ना, ऐसा नहीं होता। तो कुछ तो क्रीम छांटने के लिए रखा जाएगा ना, तो अपने दिल पर मत लेना बेटा, क्वेश्चन तो क्रीम आ सकता है, क्या आप क्रीम हो या नहीं ये चीज आपको डिसाइड करनी है। अगर नहीं हो तो आप ऐसा क्या कर रहे हो कि आप क्रीम बन जाएं, और अगर हो तो बेटा अपने आप को क्रीम बनाए रखने के लिए मेहनत करनी है, रुकना नहीं है, झुकना तो बिल्कुल भी नहीं है, है ना। चलें अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सर। अगला सवाल हमारी स्क्रीन पे कुछ ऐसा है जहां आप लोग ध्यान दे सकते हैं कि यहां पर भी सर रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव की बातें चल रही हैं। यहां सेट कितना दिया है सर, वन टू थ्री फोर दिया है सर, वन टू थ्री फोर दिया है। देखो वन वन है, टू टू है, थ्री थ्री है, लेकिन सर फोर फोर नहीं है, फोर फोर नहीं है बेटा, नहीं है सर। सारे एलिमेंट के लिए होना चाहिए था ना, सारे एलिमेंट के लिए होना चाहिए था सर, फोर फोर नहीं है। और अगर फोर फोर नहीं है तो सर ये रिफ्लेक्सिव नहीं हो सकता। इधर रिफ्लेक्सिव बोल रहा है तो ये गलत, इधर नॉट रिफ्लेक्सिव बोल रहा है, इधर रिफ्लेक्सिव बोल रहा है तो ये गलत, सर इधर नीदर रिफ्लेक्सिव बोल रहा है, तो अभी हम लोग दो ऑप्शंस में कंफ्यूज्ड हैं, है ना, दो ऑप्शंस में हम लोग थोड़ा सा कंफ्यूज्ड हैं। तो हम लोग चेक करते हैं कि सर ये सिमेट्रिक और ट्रांजिटिविटी को क्या बोल रहा है।
सिमेट्रिक को अगर आप देखोगे तो नॉन इक्वल एलिमेंट्स की मैपिंग देखो, सर वन टू का टू वन है, हाँ सर है। सर टू थ्री का थ्री टू है, हाँ सर है, बिल्कुल है। सर सिमेट्रिक तो काम कर रहा है, सिमेट्रिक काम कर रहा है, है ना, सिमेट्रिक काम कर रहा है मेरे दोस्त, कर रहा है। अब मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि क्या ये ट्रांजिटिव है या नहीं है। तो सर सिमेट्रिक है ना सर, इधर देखो, इधर इसने सिमेट्रिक बोला, आर इज सिमेट्रिक, इधर बेटा इधर देखो, इधर भी सिमेट्रिक बोला, बट सिमेट्रिक। सर अब ये बताना है कि ट्रांजिटिव इधर हाँ बोल रहा है, इधर नॉट ट्रांजिटिव बोल रहा है। अब भी मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूं, सिमेट्रिक को लेकर भी कंफ्यूज हूं, तो अब मुझे ट्रांजिटिव को लेकर चलना पड़ेगा। ट्रांजिटिव की कंडीशन में आएंगे तो अगेन नॉन इक्वल एलिमेंट्स के लिए देखिए बेटा, नॉन इक्वल एलिमेंट्स के लिए देखिए कुछ ऐसे कि सर अगर वन टू और टू वन है तो क्या इसका मतलब वन वन है हमारे पास? आप बोलोगे हाँ सर है। अगर आप बोलोगे कि सर टू वन और वन टू है तो क्या टू टू है हमारे पास? हाँ सर है। अगर टू थ्री और थ्री टू है तो क्या सर मेरे पास टू टू है? आप बोलोगे हाँ सर है। अगर थ्री टू और टू थ्री है तो क्या सर मेरे पास यहां पर आ, थ्री थ्री है? हाँ सर है। तो क्या ये ट्रांजिटिव बोल सकते हैं? लेकिन बेटा प्लीज थोड़ी सी और चील वाली निगाह को एक्टिवेट करें। आप बोलेंगे सर वन टू है, फिर उसके बाद टू थ्री है, लेकिन सर वन थ्री नहीं है, वन थ्री नहीं है। तो ये मुझे बोल रहा है कि सर ट्रांजिटिविटी का सत्यानाश यहां से हो रहा है सर, यहां से हो रहा है। तो हम लोग बोलेंगे ये ट्रांजिटिव बोल रहा है, तो सर ये वाला गलत हो जाएगा। Option number D is the right answer कि ना ही ये सिमेट्रिक है, ना ही ये ट्रांजिटिव है, सॉरी ना ही ये रिफ्लेक्सिव है, ना ही ये ट्रांजिटिव है। ये कैसा Relation है? ये सिर्फ और सिर्फ बेटा सिमेट्रिक Relation बन रहा है। तो चील की निगाह इस क्वेश्चन को बहुत बनाती है ऑसम ब्लॉसम। तो आप बताइए क्या आप लोगों ने नोटिस किया था कि ये ट्रांजिटिव Relation को फेल करेगा? चार ऐसे एग्जाम्पल्स दिए जिसमें ट्रांजिटिविटी यस बोल रहा था, लेकिन एक चील की निगाह थी कि सर वन टू और टू थ्री है, नॉन इक्वल एलिमेंट्स के बीच में अगर जब हमने Relation को देखा तो सर डायरेक्ट वन थ्री जाने तक का रास्ता हमें नहीं दिया गया था। खत्म सवाल, है ना, खत्म सवाल। चलें अगला सवाल देखते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा। क्या बोल रहा है सर? ये बोल रहा है we define a relation R on the set N cross N, यानी कि एक बाइनरी Relation की बात हो रही है। सर ये Relation की डेफिनेशन क्या दे रहा है? A comma B relation C comma D तब होगा जब ए प्लस डी जो होगा वो बी प्लस सी से बराबर होगा। चलिए Relation को मैं थोड़ा और साफ साफ लिख देता हूं, वैसे तो इससे ज्यादा साफ क्या लिखेंगे, कंप्यूटर सबसे साफ लिखता है। क्या लिख रहा है कि सर ए कॉमा बी तभी रिलेटेड होगा सी कॉमा डी से जब जब ए और डी का सम बी और सी के सम के बराबर आएगा। बेटा इसे और आराम से समझने के लिए आप ऐसे देखो कि सर ए और डी का सम हो रहा है और बी और सी का सम हो रहा है, है ना, बी और सी का सम हो रहा है। तो पहले नंबर पे किसकी बात करें सर? रिफ्लेक्सिव की बात करते हैं ना। सबसे पहले किसकी बात करते हैं? प्रतिक्षेपी संबंध की बात करते हैं, रिफ्लेक्सिव Relation. तो यहां पर क्या होता है सर, सेम एलिमेंट्स लेते हैं। क्या ए कॉमा बी को ए कॉमा बी से रिलेट करने पर सर रिजल्ट सेम आएगा? तो हमने कहा सर वैसे ही जोड़ो जैसे जोड़ने के लिए बोला गया कि इसको और इसको जोड़ दो, इसको और इसको जोड़ दो। तो ऐसे जब जोड़ोगे तो मेरे बच्चे आपके पास रिजल्ट क्या आना चाहिए कि सर ए प्लस बी जो है क्या वो बी प्लस ए के बराबर होता है? आप बोलोगे सर ये ट्रू है, और अगर ये ट्रू है तो बेटा ये रिफ्लेक्सिव पे आप टिक लगा दोगे कि सर रिफ्लेक्सिव है। सर ये सिर्फ सिमेट्रिक ओनली बोल रहा है तो इसे दफा करो, ये कह रहा है सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव ओनली बोल रहा है तो इसे दफा करो। सर अब इन दोनों में कंफ्यूजन बच जाता है, है ना, है ना, है ना, बच जाता है ना। दो एलिमेंट, दो ऑप्शन तो वैसे ही एलिमिनेट कर दिए। अब 25% से हम 55%, 50% पे आ गए हैं। चलो आगे देखते हैं सर, दूसरे में आ रहे हैं सर सिमेट्रिक Relation में। सिमेट्रिक Relation में अगर मैं आता हूं तो बेटा इसमें मैं क्या करूंगा, रिवर्स इमेज का इस्तेमाल करूंगा, यानी मैं सी कॉमा डी का Relation किससे करूंगा सर, ए कॉमा बी से रिलेट करूंगा। तो मैं यहां पर यह बोलूंगा कि सर जैसे ऐड करने के लिए बोला गया वैसे ऐड करो, यानी पहले एलिमेंट को आखिरी एलिमेंट के साथ, इसको बेटा इसके साथ। तो आपके पास Relation क्या आएगा, आप कहोगे कि सर सी प्लस बी जो है वो क्या ए प्लस डी के बराबर है? क्या सी प्लस बी जो है ए प्लस डी के बराबर है? आप बोलोगे हाँ सर बराबर है, ट्रू है। ये क्या है बेटा, ट्रू है। तो सर सिमेट्रिक को भी टिक लगा दो। अब बच्चा मेरे अगर रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक दो पे टिक लग चुका है तो रिफ्लेक्सिव ओनली गलत आंसर है, इतने में ही मैं ऑप्शन नंबर सी को आगे लगा के चल दूंगा। बेटा अब अपना समय आप बर्बाद करना चाहें कर सकते हैं, बहुत समय होता है एनडीए के एग्जाम के पेपर के अंदर, इतना समय होता है कि आप वहां पे एक झपकी भी प्यारी सी ले सकते हैं, ठीक है। अगर इतना समय है तो डेफिनेटली आप निकालें, लेकिन अगर आप ऑप्शंस को स्मार्टली सर्च कर रहे हैं तो बेटा आपका आंसर आ चुका है। ये जरूरी है कि आप लोग क्वेश्चंस को लेकर अवेयर रहें कि क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है और उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें ऑप्शंस किस हद तक मुश्किल दिए गए हैं या फिर किस हद तक आसान दिए गए हैं। तो पहले ही मैंने दो ऑप्शन काट दिए सर, दूसरा सिमेट्रिक चेक करते ही मैंने तीसरा और चौथा ऑप्शन भी काट दिया, तो तीसरा ऑटोमेटिकली सही हो जाएगा। टाटा बाय बाय बोलकर आगे चल पड़ेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये रहा अगला सवाल बच्चा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है sir, let S be the set of all persons living in Delhi. अच्छा, दिल्ली में रहने वाले सभी लोगों का सेट है एस। ये कह रहा है वी से दैट एक्स और Y in S are related if they were born in Delhi on the same day, यानी उनका बर्थडे जो है वो सेम है, अगर सेम दिन में पैदा हुए हैं तो वो आपस में रिलेटेड होंगे। तो मान लेते हैं बेटा एक बंदे का नाम एक्स है और एक बंदे का नाम वाई है, अगर इन दोनों का बर्थडे सेम है, अगर इन दोनों का बर्थडे सेम है तो ये दोनों रिलेटेड होंगे, अगर इनका बर्थडे सेम नहीं है तो ये दोनों रिलेटेड नहीं होंगे।
तो हमने कहा कि बेटा जैसे स्पाइडरमैन मूवी में एक ही दुनिया के अंदर तीन तीन स्पाइडरमैन आ जाते हैं, सिमिलरली हम अपनी दुनिया में एक एक्स को लेकर आ रहे हैं और दूसरे एक्स को भी लेकर आ रहे हैं, तो दोनों का बर्थडे सेम होगा। सर दोनों सेम लोग हैं तो दोनों का बर्थडे सेम होगा, दोनों का बर्थडे सेम होगा। तो सर एक्स और एक्स आपस में रिलेटेड हैं, आप कहोगे सर हाँ, हर एक एक्स का हर एक एक्स के साथ बर्थडे सेम होगा, तो सर ये रिफ्लेक्सिव होगा। अगर ये रिफ्लेक्सिव होगा तो इसने नॉट रिफ्लेक्सिव बोला तो इसे दफा करो, ठीक है। इसने बेटा इज रिफ्लेक्सिव बोला, इसने इज रिफ्लेक्सिव बोला, तो सर अब तीन ऑप्शंस में हम लोग अटके हुए हैं, ठीक है। चलते हैं आगे, चलते हैं आगे बात करेंगे तो सर अगर मैं ये कहूँ कि एक्स और वाई का Relation बर्थडे सेम है, तो क्या इसका मतलब सर वाई और एक्स का बर्थडे भी सेम होगा? सर हाँ, सीधी सी दो बात है, अगर एक्स और वाई का सेम है तो वाई और एक्स का भी सेम होगा। तो सर सिमेट्रिक बोल रहा है, सिमेट्रिक बोल रहा है तो देखो बेटा नॉट सिमेट्रिक बोल रहा है तो इसे काट दो, ठीक है। यहाँ इस सिमेट्रिक बोल रहा है तो अभी भी हम दो ऑप्शंस में एलिमिनेटेड करने के लिए तैयार हैं। चलो लास्ट देखते हैं कि सर अगर एक्स और वाई का बर्थडे सेम है, वाई और जेड का बर्थडे सेम है, तो क्या इसका मतलब सर एक्स और जेड का बर्थडे भी सेम है? तो आप बोलोगे हाँ सर एक्स और वाई जेड का बर्थडे भी सेम होगा, यानी सर ये ट्रांजिटिव Relation को भी हाँ बोल रहा है, इसने नॉट ट्रांजिटिव बोला तो ये ऑप्शन गलत हो गया। Option number A is the only right answer, equivalence relation. Done है, मजा आया एकदम चकाचक, है ना, बढ़िया। तो मुद्दा ये है कि बेटा आप लोगों को थोड़ा सा फोकस करना पड़ेगा, क्वेश्चन इतने मुश्किल नहीं होते हैं, जस्ट आपके कंसेप्ट्स क्लियर होने चाहिए। आपको खुद से अंतरात्मा से सवाल पूछना है कि सर होगा या नहीं होगा, नहीं होगा तो मना कर देंगे, होगा तो हाँ कर देंगे। डन है, चले अगला सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सर? नेक्स्ट क्वेश्चन ये बोल रहा है कि let R be a relation from A to B. इस बार देखो बेटा बाइनरी Relation नहीं दिया है, ए टू बी दिया है। इसने कहा कि Relation ए के अंदर, Relation आर के अंदर ये एलिमेंट्स तभी रिलेटेड होंगे जब ए बी से छोटा होगा। सर ए बी से छोटा होगा, इसका मतलब अगर मैं डायरेक्टली इस Relation को लिखने की कोशिश करूँ, आप लोग इसे ट्राई कीजिएगा कि सर वन जो है वो टू से छोटा है, वन जो है टू तो है ही नहीं बी सेट में, तो सर वन जो है वो थ्री से छोटा है और वन जो है वो फाइव से छोटा है और टू जो है वो भी थ्री से छोटा है, टू जो है वो भी फाइव से छोटा है। अगला एलिमेंट बेटा थ्री है, थ्री सर सिर्फ फाइव से छोटा है और अगला एलिमेंट फोर है, फोर भी सर सिर्फ फाइव से छोटा है। तो ये हमारे पास Relation आर बन जाता है, है ना। तो ये मेरे को कह रहा है सर आर ओ आर इनवर्स बताइए। तो इसके लिए पहले मैं आर इनवर्स बना लूँ बच्चा, आर इनवर्स बना लूँ। सर आर इनवर्स कितना हो जाएगा? आर इनवर्स हो जाएगा थ्री वन हो जाएगा, फाइव वन हो जाएगा, थ्री टू हो जाएगा, फाइव टू हो जाएगा, ठीक है, फाइव थ्री हो जाएगा और सर फाइव फोर भी हो जाएगा। ये हो गया आर इनवर्स। देखो बेटा डायरेक्टली बनाना आना चाहिए आप लोगों को, नहीं आता है तो थोड़ा दिक्कतमय वाली बात है कि ये आपसे पूछ रहा है आर ओ आर इनवर्स पूछ रहा है, यानी सर जो वैल्यू डलेगी ना वो आर इनवर्स में पहले डलेगी। कहाँ डलेगी सर? आर इनवर्स में पहले वैल्यू डलेगी और फिर आर में डलेगी। तो चलिए आर इनवर्स का सबसे पहला एलिमेंट उठाते हैं, कौन बेटा? थ्री। सर थ्री से कहाँ गए? सर थ्री से हम लोग वन में गए, थ्री से वन में गए। सर वन से फिर कहाँ गए? सर वन से हम लोग थ्री में गए, वन से हम लोग फाइव में गए, है ना। नहीं समझ में आया बहुत सारे बच्चों को, बिल्कुल नहीं समझ में आया होगा तो देख लीजिए बेटा, मैं आप लोगों को थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम लगाकर इस क्वेश्चन में एक्स्ट्रा क्लैरिफिकेशन दूंगा कि अगर किसी बच्चे को नहीं समझ में आएगा तो बेटा वो कर पाए, एटलीस्ट वो कर पाए और ये याद करे कि सर हाँ अखिल सर ने थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम दिया था हमें, तब जाके हमें समझ में आया था, है ना। तो मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए, ठीक है, मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए, मुझे आप लोगों से आंसर चाहिए। चलो तो पहले वाले एलिमेंट में सर अगर मैं सेट ए से बी में जा रहा हूं मेरे दोस्त तो ये Relation बन जाएगा आर। सर फिर मैं सेट बी से ए में जा रहा हूंगा तो ये Relation बन जाएगा आर इनवर्स। सेट ए के अंदर एलिमेंट्स है one two three four, one two three four. Set B के अंदर एलिमेंट्स है बेटा वन थ्री फाइव, इधर बेटा वन थ्री फाइव, इधर वन टू थ्री फोर हो जाएगा। अब जरा ध्यान से देखिए बच्चे मेरे साथ, जब मैं Relation आर की बात करा तो सर वन की मैपिंग थ्री से हो रही है, वन की मैपिंग फाइव से हो रही है, टू की मैपिंग थ्री से हो रही है, टू की मैपिंग फाइव से हो रही है, ठीक है सर थ्री की मैपिंग फाइव से हो रही है और फोर की मैपिंग भी फाइव से हो रही है, फोर की मैपिंग भी फाइव से हो रही है। जब मैंने इसका इनवर्स निकाला तो सर थ्री की मैपिंग वन से हो रही है, है ना, फाइव की मैपिंग वन से हो रही है, देन उसके बाद थ्री की मैपिंग टू से हो रही है, फाइव की मैपिंग टू से हो रही है, ठीक है, एंड देन उसके बाद फाइव की मैपिंग थ्री से भी हो रही है और फाइव की मैपिंग बेटा फोर के साथ भी हो रही है। ये हमारा इनवर्स Relation बन जाता है। डन। अब जरा ध्यान से देखें मेरे दोस्त, अब ध्यान से देखें कि सर अगर मैं आर इनवर्स ओ आर निकाल रहा हूं, आर इनवर्स ओ आर, तो पहले मैं सर कहां से चल रहा हूं? मैं थ्री से चल रहा हूं, थ्री से मैं वन में गया, थ्री से कहां गया सर? वन में गया, और फिर इसमें आया सर वन से मैं कहां गया सर? थ्री में भी गया और मैं फाइव में भी गया। कैसे गया सर? पहले मैं थ्री से चला, थ्री से चला कहां गया सर? वन में गया, थ्री से कहां गया? वन में गया। सर फिर मैं वन से बेटा कहां गया? वन से मैं थ्री में गया और सर वन से मैं फाइव में भी गया, वन से मैं फाइव में भी गया। यानी सर थ्री से अगर डायरेक्ट जाता तो थ्री से थ्री जाता और थ्री से फाइव जाता। तो आप इसे डायरेक्ट ऐसे कर सकते हैं, कैसे सर? अगर मैं थ्री से वन जा रहा हूं तो वन से थ्री और वन से फाइव जा रहा हूं, यानी इन शॉर्ट सर मैं थ्री से थ्री भी जा सकता हूं, मैं थ्री से फाइव में भी जा सकता हूं, है ना।
आगे अगले एलिमेंट के पास चलते हैं। सर अगले एलिमेंट में चलेंगे तो फाइव से वन गए सर, वन से थ्री और वन से फाइव जा रहे हैं, यानी हम लोग फाइव से वन जा सकते हैं और फाइव से थ्री भी जा सकते हैं। सेम जब आप सारे एलिमेंट्स के साथ ऐसा करोगे तो बेटा ये हमारा आर ओ आर इनवर्स बन जाएगा, यानी हमारा आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। यहां मैंने कुछ गलत लिखा क्या? हाँ, क्या गलत लिखा कि फाइव से सर वन गए तो वन से हम लोग थ्री गए या फिर फाइव गए तो फाइव से थ्री और फाइव से फाइव ये बन जाएगा, और इस वजह से हमारा आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। थोड़ा सा प्रैक्टिस, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग, थोड़ा सा टाइम अगर आप इसको खुद बनाने में लगाएंगे तो डेफिनेटली ऐसा चमकेगा कि आपको फिर कभी इसको दोबारा स्टडी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये काफी अच्छा सवाल था, कॉम्पोजिशन और इनवर्स Relation को लेकर बनाया गया सवाल था। तो मैं इस तरह के क्वेश्चंस को एक अच्छा सवाल बोलूंगा क्योंकि बहुत सारे बच्चों को कॉम्पोजिशन और इनवर्स के बीच में बहुत बड़ी दिक्कत सी रहती है, इन शॉर्ट रहती है बेटा, है ना। चलें अगला सवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है सर? नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे बोल रहा है कि let R be a relation on the set N of natural numbers. Set N of natural numbers on बोल रहा है तो सर इसका मतलब बाइनरी Relation की बात हो रही है, है ना, यानी ना नेचुरल नंबर से बाहर जाएंगे, कभी नहीं जाएंगे, बाइनरी Relation की बात हो रही है। Defined by N R M, N is a factor of M. अब देखना बेटा, मैं सबसे पहले किसके बारे में बात करूंगा, मैं रिफ्लेक्सिव Relation के बारे में बात करूंगा। क्या सर एन अपने आप से पूरी तरह डिवाइड हो जाता है? आप कहोगे हाँ सर डिवाइड हो जाता है। इसका मतलब सर एन जो है वो अपने आप से Relation रखता है। आप बोलोगे हाँ सर रखता है, ट्रू है। सर रिफ्लेक्सिव हो गया, रिफ्लेक्सिव हो गया तो इसने नॉट रिफ्लेक्सिव बोला तो सर इसको दफा कर दो, बाकी में तो रिफ्लेक्सिव आ रहा है, है ना, बाकी में रिफ्लेक्सिव आ रहा है। चलते हैं अगले वाले में जिसमें सिमेट्रिक की बात करते हैं। सर सिमेट्रिक की बात करिए, इसे मैं एग्जाम्पल के माध्यम से आपको ज्यादा बेटर समझाता हूं कि सर जैसे अगर मैं फोर को बेटा टू से डिवाइड करता हूं तो मेरे पास टू आ जाता है, यानी कंप्लीटली डिविजिबल है। बट बेटा बट अगर मैं इसका उल्टा करता हूं यानी टू को फोर से डिवाइड करता हूं तो बेटा हमारा आंसर वन बाई टू आता है, जो कि कंप्लीटली डिविजिबल नहीं होता है। कंप्लीटली डिविजिबल नहीं कहेंगे तो सर अगर ये कंप्लीटली डिविजिबल नहीं है तो क्या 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 सर क्या एन और आर एम, अगर एन ये एन हो गया बेटा, ये एम हो गया, तो ये बेटा एम हो गया और ये एन हो गया। सर एन और एम तो आपस में रिलेटेड हैं, इसका मतलब ये आ रहा है कि सर एम जो है वो एन से रिलेटेड नहीं है, एम जो है वो एन से रिलेटेड नहीं है। तो सर सिमेट्रिक में हम लोग क्या लिख देंगे, फॉल्स लिख देंगे कि सर सिमेट्रिक नहीं हो रहा है। सिमेट्रिक अगर नहीं हो रहा है तो बेटा देखो इसने सिमेट्रिक बोला, इसको काट दो। ये इक्विवेलेंस बोल रहा है सर ये हो नहीं सकता, इसने नॉट सिमेट्रिक बोला तो सर ऑप्शन नंबर सी ही अपना आंसर है ना। काय को ट्रांजिटिव निकालने का रे, काय को निकालने का, है ना। ऑप्शन नंबर सी जब अपना कंफर्म हो गया है कि सर आंसर है तो खत्म करो सवाल, हो गया। सर जहां जहां पे जो जो चीजें जैसे जरूरत थी लगा दी, आंसर अपने पास है तो ट्रांजिटिव क्यों निकालना है। लेकिन स्टिल अगर ट्रांजिटिव समझना है मेरे दोस्त, ट्रांजिटिव अगर समझना है तो इसे एग्जाम्पल से समझो कि सर अगर आप ट्रांजिटिव की बात कर रहे हैं, है ना, देख लेना बेटा कोई बात नहीं, किसी बच्चे को अगर दिक्कत है तो वो दिक्कत नहीं रहनी चाहिए। सर देखो मैं एन की वैल्यू ले लेता हूँ आठ, एम की वैल्यू मैं ले लेता हूँ बेटा चार, और मैं मान लो एम एन के बाद बेटा पी ले लेता हूँ, पी की वैल्यू ले लेता हूँ दो। तो आप कहोगे सर जैसे आठ डिवाइडेड बाई चार जो है वो कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है, है ना, कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है। सिमिलरली बेटा चार को दो से डिवाइड करोगे तो ये भी कंप्लीटली डिवाइड हो जाता है। तो क्या सर यहां पर मुझे समझ में आया कि n और m तो आपस में रिलेटेड हैं, n और m आपस में रिलेटेड हैं और m और p आपस में रिलेटेड हैं, क्या ये दोनों रिलेटेड हैं? तो आप कहोगे सर आठ और दो का डिवीजन भी पॉसिबल है, इसका मतलब सर यहां पर ट्रू आ जाएगा और ये ट्रांजिटिव हो जाएगा। तो हम बोलेंगे सर रिफ्लेक्सिव भी है, ट्रांजिटिव भी है, बट सिमेट्रिक नहीं है। So option number C is the right answer. Done है, चलें अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल हमारे पास क्या आ रहा है बच्चा? Next question is saying that suppose there is a relation star, एक Relation स्टार बोला गया है, बिटवीन द नेचुरल नंबर्स की बात हो रही है, x and y such that x y if and only if, यहाँ पे एक्स स्टार वाई आएगा बेटा, ये मिसिंग है थोड़ा सा, इसकी जगह पे क्या आएगा एक्स स्टार वाई, यानी एक्स और वाई आपस में तभी रिलेटेड होंगे जब if and only if x की वैल्यू वाई स्क्वायर से छोटी होगी। बेटा ये डिफाइंड रूल हमें दिया गया कि एक्स की वैल्यू वाई स्क्वायर से छोटी होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए सर? एक्स स्क्वायर की वैल्यू वाई स्क्वायर से छोटी होनी चाहिए, जिसमें हमें साफ साफ ये बात बोल दी गई है जहां पर एक्स और वाई आप दोनों के दोनों कहां से लोगे सर? नेचुरल नंबर से लोगे। ये बात आप लोग नोट डाउन कर लो कि ये नेचुरल नंबर से ही लेने हैं। तो ये कह रहा है कि सर बताओ रिफ्लेक्सिव क्या है क्या नहीं है। चलो देखते हैं, एक एक करके चेक करते हैं। सबसे पहला पार्ट चेक करते हैं सर, रिफ्लेक्सिव के लिए चेक करते हैं, क्योंकि सर नेचुरल नंबर की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है बेटा? नेचुरल नंबर की बात हो रही है। तो क्या वन वन के स्क्वायर से छोटा या बराबर होता है? आप बोलोगे यस। क्या टू टू के स्क्वायर से छोटा बराबर होता है? आप बोलोगे यस। क्या थ्री थ्री स्क्वायर के छोटा बराबर होता है? आप बोलोगे यस। सर सभी नेचुरल नंबर के लिए ये छोटा या बराबर होगा, तो ये बात सच हो रही है। सर रिफ्लेक्सिव के लिए मैं बोलूंगा कि ये ट्रू है। रिफ्लेक्सिव के लिए बोलूंगा मैं ट्रू है, क्योंकि ये अपने ही आप के साथ छोटा या बराबर ये Relation फॉलो अप कर रहा है, है ना, ट्रू है। सर रिफ्लेक्सिव कहां मना कर रहा है? देखो नॉट रिफ्लेक्सिव मना कर रहा है तो इसे काट दो। सर यहां देखो नॉट रिफ्लेक्सिव बोल रहा है तो इसे काट दो। ठीक है, दो ऑप्शन कट गए, फिफ्टी फिफ्टी पे आ गए। चलो सर अगले सवाल पे अगला पार्ट करते हैं, सिमेट्रिक की बात करते हैं।
सिमेट्री, ठीक है, इतने में लिख देते हैं, काफी है। सिमेट्री की बात करते हैं सर। सिमेट्रिक के लिए अगर मैं बात करूंगा, जैसे बच्चा टू जो है वो फोर के, सॉरी किसके, थ्री के स्क्वायर से क्या होता है सर, छोटा या बराबर होता है? हाँ सर होता है। होता है नहीं। टू जो है वो फाइव के स्क्वायर से छोटा बराबर होता है? हाँ सर होता है, बिल्कुल होता है। बात समझ में आती है। टू जो है वो फाइव के स्क्वायर से छोटा बराबर होता है, but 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 इसको उल्टा करके देखो तो क्या सर फाइव जो है वो टू के स्क्वायर से छोटा बराबर होता है? अरे नहीं सर, नहीं नहीं नहीं, फाइव जो है वो टू के स्क्वायर से छोटा बराबर नहीं होता है। तो यहां पर बेटा सिमेट्री एक एग्जाम्पल में हमारी फॉल्स बोल जाती है। तो सर सिमेट्री फॉल्स बोल जाती है, तो इसने बोला एंड सिमेट्रिक बोला, ठीक है, but not transitive and symmetric, sir not symmetry यहां पर आ रही है, ये बट नॉट सिमेट्रिक बोल रहा है। अच्छा ये तो कट ही चुका है। इसने बोला देखो इज सिमेट्रिक बोला तो ये ऑप्शन खत्म हो जाएगा, यानी सर मेरा answer finally option number A हो जाता है। मैं आगे चेक नहीं करूंगा, मुझे जरूरत ही नहीं है, मुझे टाइम वेस्ट करना ही नहीं है, मुझे सिर्फ आंसर निकालना था। सर आंसर आ चुका है ना, हमारा रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक को ध्यान से चेक करने पर ही हमारा आंसर आ चुका है। I hope this is clear. इसी तरीके से आगे चलते हैं, आगे के सवालों को भी ऐसे ही धाराशाही करेंगे। So let's move on to next question. सवाल हमसे क्या कह रहा है, let X be the set of all persons living in Delhi, the person A and B in X are said to be related if the difference between their ages is at most, ज्यादा से ज्यादा पांच साल। बेटा यहां पर मैं हिंदी में लिख देता हूं, ज्यादा से ज्यादा पांच साल, यानी कि उनके उम्र के बीच का डिफरेंस क्या होना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा पांच साल होना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो मैं कहूंगा सर सबसे पहले रिफ्लेक्सिव की बात करते हैं। रिफ्लेक्सिव में ए की उम्र जो है बेटा, अगर मैं ए की उम्र को बेटा क्या मान लूं, ए ही मान लूं कि ए नाम के बंदे की उम्र कितनी है, ए है। बी नाम के उम्र की बंदे कितनी है बेटा, बी तो है ही नहीं सर रिफ्लेक्सिव में, दोनों सेम बंदे होते हैं। तो दोनों सेम बंदों की उम्र अगर मैं माइनस करूंगा तो सर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो सर ज्यादा से ज्यादा डिफरेंस क्या होना चाहिए, पांच, पांच से कम चलेगा? हाँ सर चलेगा। तो ऐसे में मैं इसे बोल दूंगा कि सर ये ट्रू स्टेटमेंट है। कैसा स्टेटमेंट है, ट्रू है। तो सर जहां जहां नॉट रिफ्लेक्सिव लिखा है, जैसे ये लिखा हुआ है तो इसे काट दो, बाकी जगह पे बेटा नॉट रिफ्लेक्सिव नहीं लिखा है तो let's move on to next concept. Sir दूसरे में क्या बोलेंगे, सिमेट्री की बात करेंगे। सिमेट्री में बोलूंगा कि सर अगर ए और बी का जो डिफरेंस है बच्चे, ए और बी का डिफरेंस जो है वो ज्यादा से ज्यादा पांच है बेटा, ज्यादा से ज्यादा पांच है, यानी लेस देन इक्वल टू पांच है, तो क्या सर बी माइनस ए का डिफरेंस, यानी कि मान लो बेटा आपके और आपके कोई बड़े भैया हैं, आपके और आपके बड़े भैया के बीच में जो डिफरेंस है वो चार साल के उम्र का डिफरेंस है, चार साल के उम्र का डिफरेंस है। तो आपके भैया और आपके, यानी उल्टा अगर आप Relation देखोगे तो भी तो चार साल का ही डिफरेंस आएगा ना, बदल थोड़ी ना जाएगा। आप में से कुछ बोलेंगे माइनस चार, अरे बेटा मॉडुलस लगा तो दिया, हमें डिफरेंस चेक करना है, हमें एब्सोल्यूट वैल्यू बतानी है कि डिफरेंस कितना है, है ना, डिफरेंस कितना है। तो सर ये दोनों में सेम वेरीफाई करेगा और वेरीफाई करेगा तो सर यहाँ पर हम लोग ट्रू बोल देंगे। सर अगर ट्रू बोल देंगे तो इसका मतलब ये मुझे नॉट सिमेट्रिक बोल रहा है, तो इसे टाटा बोल दो, है ना, इसे टाटा बोल दो। ये रिफ्लेक्सिव एंड सिमेट्रिक बोल रहा है बट नॉट ट्रांजिटिव। सर अब मुझे तीसरा भी चेक करना पड़ेगा, तीसरा चेक करते हैं सर, ट्रांजिटिव के लिए आगे बढ़ते हैं, है ना, ट्रांजिटिव के लिए आगे बढ़ेंगे तो ट्रांजिटिव के केस में मैं बोलूंगा कि बच्चा इसे एग्जाम्पल से समझिएगा, कितना खूबसूरत मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं। मान लो आपके भैया की, आपकी उम्र कितनी है सर, आपकी उम्र पंद्रह साल है, आपकी उम्र पंद्रह साल है और आपके भैया की उम्र कितनी है सर, आपके भैया की उम्र बीस साल है। तो आप बोलोगे सर इन दोनों के एज का डिफरेंस कितना है, पांच। आप बोलोगे कि सर आपके भैया की उम्र बीस साल है और उनके भी एक बड़े भैया हैं, उनकी उम्र कितनी है सर, पच्चीस साल है, तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस भी कितना है सर, पांच, है ना। लेकिन आपके और आपके भैया के बड़े भैया के बीच के उम्र का डिफरेंस कितना हो जाएगा मेरे दोस्त, आप बोलोगे सर मेरी उम्र तो पंद्रह है, मेरे भैया के भी बड़ी भैया की उम्र जो है वो पच्चीस है, लेकिन ये बेटा अब देखो पांच से बड़ा हो जाता है ये डिफरेंस। तो सर इस एग्जाम्पल से मुझे समझ में आता है कि ट्रांजिटिविटी बेटा फॉल्स की तरफ इशारा कर रही है, ट्रांजिटिविटी नहीं काम करेगी। तो सर अगर ट्रांजिटिव फॉल्स है तो हम लोग बोलेंगे रिफ्लेक्सिव एंड सिमेट्रिक है बट ट्रांजिटिव नहीं है, रिफ्लेक्सिव एंड सिमेट्रिक है बट ट्रांजिटिव नहीं है, तो option number D is the correct answer, है ना। डन है बेटा, बात समझ में आ रही है? एग्जाम्पल्स, थोड़ा थॉट प्रोसेस, थोड़ा अवेयरनेस हमें चाहिए इन तरह के क्वेश्चंस को क्रैक करने के लिए। Let's move on to next question. चलिए अगला सवाल बोलता है let X be the set of all persons living in a city, ठीक है, person X and Y in X are said to be related as X less than Y. इनकी एज की बात हो रही होगी, is at least, Y is at least five years older than X. ये रूल है हमारा। रूल क्या बोल रहा है, एटलीस्ट यानी कम से कम, कम से कम बेटा, है ना। एटलीस्ट का मतलब क्या बोल रहा है, कम से कम सर पांच साल से बड़ा होना चाहिए, पांच साल से ज्यादा बड़ा होना चाहिए। यानी मान लीजिए आपकी उम्र अगर छह साल है तो आप में से किसी और बंदे का जब कंपेयर किया जाएगा, Relation ढूंढा जाएगा, तो उसकी उम्र कम से कम बारह साल होनी चाहिए, क्योंकि पांच साल से ज्यादा डिफरेंस होना चाहिए। यानी इस बार वो मुझे बोल रहा है कि सर अगर मैं रिफ्लेक्सिव चेक करता हूं, अगर मैं रिफ्लेक्सिव चेक करता हूं तो दोनों सेम बंदों की उम्र जो होगी सर उसका डिफरेंस कितना होगा, जीरो होगा। सर ये तो लेस देन इक्वल टू फाइव होता है, जबकि हमें ग्रेटर देन इक्वल टू फाइव चाहिए, तो सर रिफ्लेक्सिव में अपना फॉल्स कंडीशन बन जाता है, है ना, फॉल्स कंडीशन बन जाता है क्योंकि मुझे पांच से ज्यादा का डिफरेंस चाहिए। चलिए अब हम लोग एक ऐसा एग्जाम्पल ले लेते हैं कि सर जिसमें हम कहते हैं सिमेट्री के केस में, सिमेट्री के केस में आते हैं कि सर अगर दो बंदों की उम्र का डिफरेंस जो है वो पांच साल से ज्यादा है तो उनका ऑपोजिट Relation भी क्या होगा, उनका डिफरेंस बेटा पांच साल से ज्यादा होगा, तो यहां पर हमारे पास क्या आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा। तो अब इन दोनों के मदद से क्वेश्चन को काटने की कोशिश करते हैं। सर इक्विवेलेंस दिया हुआ है तो कहीं ना कहीं तो कुछ अटकेगा ही, है ना। तो A minus A reflexive false बोल रहा है, तो इसने मुझे बोला नीदर रिफ्लेक्सिव, इधर बोला बेटा रिफ्लेक्सिव बोल रहा है, तो ये आंसर खत्म हो जाता है, ठीक है। अच्छा इक्विवेलेंस भी अपना खत्म हो जाएगा क्योंकि रिफ्लेक्सिव नहीं है। और यहाँ पर बेटा नीदर ट्रांजिटिव नॉर रिफ्लेक्सिव बोल रहा है, इधर बच्चा सिमेट्री, सिमेट्री सेटिस्फाई कर रही है तो इसने नॉर सिमेट्री बोला, तो सर ये वाला ऑप्शन खत्म हो जाता है, option number D is the only right answer. इतना करते ही आप इस क्वेश्चन को खत्म कर जाते हैं। आप समझ पा रहे हैं? मैं उम्मीद करता हूं समझ पा रहे हैं, है ना। कुछ है जो सर कर पा रहे हैं और सर बड़े मजे से कर रहे हैं और धड़ाधड़ कर रहे हैं, तो हमें भी चाहिए होगा ना वही चीज। तो अपने आप को सिर्फ और सिर्फ नींद से जगाना है, चाहे चार थप्पड़ लगाओ अपने गालों पे, चाहे उल्टा लटक जाओ, लेकिन बेटा अपने आप को जगाओ, जल्दी से जल्दी जगाओ कि कुछ है जो हमें सीखना है, कुछ है जो हमें पकड़ना है। लैंग्वेज का बैरियर हो सकता है कि कुछ बच्चों को लैंग्वेज की दिक्कत हो सकती है, लेकिन यकीनन, यकीनन आपको क्या करना है, आपको ये समझना है कि रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक ट्रांजिटिविटी की बेसिक डेफिनेशन को पकड़ के बैठना है बेटा, पकड़ के, है ना। चले अगले सवाल में नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल क्या बोल रहा है, the relation S is defined on the set of integers S as x as y if integer x divides y. बेटा देखो ये बोल रहा है कि x डिवाइड्स y बोल रहा है, क्या बोल रहा है, x डिवाइड्स y होना चाहिए, यानी वो कंप्लीटली डिवाइड वाली y बात हो रही है। वही सवाल को शायद दूसरे लैंग्वेज में दे दिया गया है। तो पहला अगर मैं रिफ्लेक्सिव की बात करूं, रिफ्लेक्सिव की बात करूं तो सर क्या x अपने आप को पूरी तरह डिवाइड करता है? आप बोलोगे हाँ सर पूरी तरह डिवाइड करता है, तो ये ट्रू हो जाएगा, है ना। दूसरे में बेटा सिमेट्रिक की बात करूं तो सिमेट्रिक में बेटा अगर जैसे मैंने फोर को टू से डिवाइड करवाया तो क्या इसका मतलब टू फोर से कंप्लीटली डिवाइड होता है? तो आप बोलोगे नहीं, तो इसका मतलब सर ये क्या हो जाएगा, ये अपना फॉल्स स्टेटमेंट हो जाएगा, दिस बिकम्स फॉल्स स्टेटमेंट। इतने में ही काटने की कोशिश करते हैं कि सर इक्विवेलेंस तो हो नहीं सकता क्योंकि एक में फॉल्स आ गया। Sir only reflexive and symmetric, बेटा सिमेट्रिक गलत बोल रहा है, ठीक है, ओनली रिफ्लेक्सिव एंड ट्रांजिटिव, बेटा इसने बोला ओनली सिमेट्रिक तो इसे भी काट दो, बस इतने में ही अपना आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाता है, आगे चेक करने की जरूरत नहीं, नहीं ना। चलें अगला सवाल।
सर नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास क्या आता है, let's see. Let S denote the set of all integers, define a relation R on S such that A R B, जिसमें ए बी जो है वो sir greater than equal to zero होना चाहिए, डिफाइंड रूल है हमारे पास। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं रिफ्लेक्सिव से। रिफ्लेक्सिव की बात करूंगा तो रिफ्लेक्सिव में सर ए और ए का product greater than equal to zero होता है। हाँ सर हमेशा जीरो होता है। क्यों? क्योंकि ए स्क्वायर जो है वो एक नॉन नेगेटिव नंबर होता है, है ना, नॉन नेगेटिव नंबर होता है। तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ये बच्चा ट्रू हो जाएगा। ठीक है सर, ट्रू हो जाएगा। तो हम कहेंगे इसमें देखो बेटा आपको क्या बोल रहा है, नीदर रिफ्लेक्सिव बोल रहा है। तो सर सबसे पहले डी ऑप्शन अपना खत्म हो गया। आगे चेक करते हैं सर, आगे जाना पड़ेगा हमें। दूसरे में आते हैं सर सिमेट्री की बात करते हैं। सिमेट्री में मैं बोलूंगा कि सर अगर ए बी का प्रोडक्ट ग्रेटर देन जीरो है तो क्या बी और ए का प्रोडक्ट ग्रेटर देन जीरो होगा? आप बोलोगे हाँ सर होगा, यानी ये भी ट्रू हो जाता है। सर अगर ये ट्रू होता है तो कहाँ कहाँ सिमेट्री मना कर रहा है, देखो नीदर सिमेट्री बोल रहा है तो ये गलत है। ये बेटा क्या बोल रहा है, यहाँ फॉल्स तो अभी किसी में आया नहीं, तो सर अब मेरे को ट्रांजिटिविटी भी चेक करनी पड़ेगी, मजबूरी। ठीक है, ट्रांजिटिविटी चेक करेंगे तो हम बोलेंगे सर ट्रांजिटिविटी की बात ध्यान से देखना बच्चे, ट्रांजिटिविटी की बात ध्यान से देखना, this is the most important part कि सर अगर ए और बी का प्रोडक्ट ग्रेटर देन जीरो है और सर ए, अ, बी और सी का प्रोडक्ट भी ग्रेटर देन जीरो है, तो अब मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, क्या ए और सी का product greater than equal to zero होगा? क्या होना चाहिए? हाँ या नहीं में जवाब आपको समझ में आना चाहिए। तो देखते हैं एग्जाम्पल को थोड़ा सा हम लोग ना, ये जो भी हमने लिखा है इसको थोड़ा सा एक्सप्लोर करें कि सर अगर A B greater than equal to zero है तो इसका मतलब दो कंडीशन निकलते हैं। कौन कौन सी? कि sir A greater than zero greater than zero है या फिर बी भी greater than equal to zero है, तभी ऐसा हो सकता है। दूसरी condition sir A less than equal to zero है तो बी को भी less than equal to zero होना पड़ेगा। ये दो कंडीशंस निकलती हैं। अब मैं यहां से कहता हूं कि सर बी और सी अगर greater than equal to zero है तो यहां से दो कंडीशंस आप लोग निकालेंगे कि sir B greater than equal to zero है तो सी को भी greater than equal to zero होना पड़ेगा, और अगर sir B less than zero है, B less than equal to zero है तो सी को भी less than equal to zero होना पड़ेगा, तभी इनका प्रोडक्ट पॉजिटिव आएगा। अब मेरी बात को ध्यान से सुने, ध्यान से सुने कि सर अगर ए ग्रेटर देन जीरो है तो इसका मतलब बी ग्रेटर देन जीरो है, और अगर sir B greater than zero है तो इसका मतलब सी ग्रेटर देन जीरो है। तो इन दोनों कंडीशन को मिलाकर मैं बोल सकता हूं कि सर ए और सी का प्रोडक्ट ग्रेटर देन जीरो आ रहा है, बोल सकता हूं। ठीक है, दूसरे कंडीशन में आइए बेटा, दूसरे कंडीशन में आप इसे ऐसे देखिए मेरे दोस्त कि सर ए लेस देन जीरो हुआ तो बी लेस देन जीरो होगा, है ना, और अगर sir B less than zero हुआ तो सर सी भी लेस देन जीरो होना पड़ेगा। तो सर इसका मतलब ए और सी दोनों लेस देन जीरो है तो उन दोनों का product again less than zero, negative negative क्या हो जाता है, पॉजिटिव हो जाता है, तो ए और सी का प्रोडक्ट अगेन नेगेटिव नेगेटिव की वजह से greater than equal to zero आ जाएगा। यानी सर घूम फिर के हमें पता लगा कि ए और सी का प्रोडक्ट क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए बेटा, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए तो ये ट्रू हो जाता है, यानी सर ये हमें तीनों में ट्रू दे रहा है, तीनों में ट्रू दे रहा है तो सर इक्विवेलेंस Relation होना चाहिए, so option number C is the correct answer. खत्म सवाल, है ना। समझिए, सोचिए कि कंडीशन क्या बोल रहा है, उस रूल के साथ थोड़ी देर बात कीजिए, थोड़ी देर अपनी अंतरात्मा में सवाल पूछिए, बेटा ये एग्जाम में नहीं करना है लेकिन एग्जाम से पहले पहले ऐसा करना है, क्योंकि आज बात करोगे इन सवालों के साथ तभी तो बेटा वो आपसे क्वेश्चन एग्जाम टाइम में आप लोगों से वो क्वेश्चन आपसे बात कर रहा होगा, वरना एग्जाम टाइम में जब आप बात करोगे तब तो वो नखरे दिखा रही होगी, है इससे कौन बात करे, इसने तो आज तक मेरे को भाव ही नहीं दिया। तो बेटा तब वो तुम्हें ऐसा भाव दिखाएगी, तुम ऐसे अचंभे रह जाओगे कि सर नहीं हुआ हमसे। फिर रोते रोने वालों को तो कोई नहीं सुनता बेटा, मैं, मैं मेरी बात तो बाद में बात करना, रोने वालों की तो कोई नहीं सुनता, सिर्फ सुनी उसकी जाती है जिसके दहाड़ में दम होता है, जिसकी चीख में आवाज होती है, सिर्फ उसकी सुनी जाती है। और वो क्या कर रहा है, वो अपना बैठ के तैयारी कर रहा है, चुपचाप कर रहा है, क्योंकि जिस दिन उसे दहाड़ लगानी होगी ना, सबसे ऊंची दहाड़ वही लगाएगा। रोने वाले साइड बैठ के भैं करके रोते रहेंगे और बोलते रहेंगे सर तैयारी तो करी थी लेकिन नहीं हो पाया। करी नहीं होगी बेटा, वो सिर्फ अपने आप को दिल को तसल्ली देने वाले बालक होते हैं। वो अपने आप को जो तसल्ली देता रहेगा बेटा, वो हो सकता है सालों में एक कदम आगे बढ़ जाए, लेकिन स्पीड उसकी हमेशा उतनी रहेगी। जो अपने आप पे तरस खा जाएंगे तो बेटा उनकी जिंदगी कहीं ना पहुंचने वाली, लिख के रख लो, ठीक है। तो तरस खाना छोड़ दो जरा अपने ऊपर कि कर लेंगे सर, नहीं हुआ, टाइम नहीं था, ये नहीं था, वो नहीं था। अपने आप को कंफर्ट जोन से बाहर निकालो। नहीं हो रहा है का मतलब क्या होता है, करना पड़ेगा, करना पड़ेगा भाई, करना पड़ेगा, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। Sir let X be the set of all citizens of India, elements X Y in X are said to be related if the difference of their ages is five years. ये कह रहा है कि सर दोनों लोगों के एज का डिफरेंस जो है वो पांच साल होना चाहिए, ना कम होना चाहिए ना ज्यादा होना चाहिए। देखो यूपीएससी ने तीन सवाल तीनों अलग-अलग साल में, एक बार ग्रेटर देन फाइव के लिए पूछा, एक बार लेस देन फाइव के लिए पूछा और एक बार इक्वल टू फाइव के लिए पूछ रहा है। तो कुछ तो पूछ रहा है ना, वो आपसे कॉमन सेंस ही तो पूछ रहा है। लेकिन नहीं, हमें तो सोना है सर, नींद आ रही है, आप जाओ जल्दी से वीडियो खत्म करो, मेरे को भूख लग रही है, स्नैक्स खाने हैं मेरे को, हैं बर्गर लेकर आया है मेरे पापा मेरे लिए, मैं बर्गर खाऊं या आपकी वीडियो देखूं, हैं मुझे एनडीए निकालना है सर, बर्गर खा के अंदर एनर्जी आएगी तभी तो पढ़ पाऊंगा। खाओ बेटा खाओ, बर्गर खाओ। चलो आगे देखते हैं सर, मैं अगर ये कहूंगा सर रिफ्लेक्सिव के केस में चेक करूंगा तो सेम एलिमेंट्स के बीच में चेक करूंगा, यानी मॉडुलस ए माइनस ए करूंगा तो ये जीरो हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सर जीरो हो जाएगा तो सर ये पांच के बराबर तो नहीं आ रहा, यानी मैं इसे फॉल्स बोल दूंगा कि सर ये फॉल्स है। और अगर ये फॉल्स है तो सर ये इक्विवेलेंस Relation नहीं हो सकता। सर इसने बोला नीदर रिफ्लेक्सिव नॉट ट्रांजिटिव, रुक जाते हैं। इसने रिफ्लेक्सिव बोला तो सर ये गलत है, नन ऑफ दीज अभी बोल नहीं सकते। चलो आगे पूरा ही चेक करना पड़ेगा सर, नन ऑफ दीज लिखा हुआ है इसके अंदर, पूरा ही चेक करना पड़ेगा। तो बिना रुके हम लोग आगे चेक करते हैं सिमेट्रिक।
सिमेट्रिक में बेटा अगर ए और बी के एज का डिफरेंस पांच साल है तो इसका मतलब सर बी और ए का डिफरेंस भी एज में पांच साल ही होगा, तो सर ये ट्रू हो जाता है, ये ट्रू हो जाता है। तो सर अब ट्रांजिटिव की बात भी कर लेते हैं क्योंकि एक साथ ही लगाएंगे फिर आंसर इसमें नन ऑफ दीज की वजह से, है ना। ट्रांजिटिव की बात कर लेते हैं। ट्रांजिटिविटी की बात करेंगे तो सर अगर ए और बी का डिफरेंस अगर पांच के बराबर है और बी और सी का डिफरेंस भी सर पांच के बराबर है, तो वही वाला एग्जाम्पल ले ले, आपके भैया और आपके भैया के बड़े भैया हैं, आपके भैया और आपके बड़े भैया के बड़े भैया, वो वाले ही ले लेते हैं सर। मान लीजिए आपकी उम्र पंद्रह है और आपके भैया की उम्र पच्चीस है, तो सर पांच का डिफरेंस आ रहा है। आप बोलोगे सर आपके बड़े भैया की उम्र पच्चीस बाई बीस है और उनके भी बड़े भैया की उम्र पच्चीस है, तो यहाँ भी डिफरेंस पांच का आ रहा है। लेकिन मेरे दोस्त, लेकिन मेरे दोस्त आपकी उम्र और आपके बड़े भैया के बड़े भैया के बीच में जो डिफरेंस है वो सर दस आ रहा है। यानी सर यहाँ पर एक एग्जाम्पल ऐसा है जो फॉल्स बोल रहा है। सर फॉल्स बोल रहा है तो हम लोग बोलेंगे रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव फेल कर जाता है, यानी neither reflexive not transitive but symmetric है सर, यानी option number B is the correct answer. चले अगला सवाल, चले चलते हैं, चलो भाई अगला सवाल चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या आ रहा है sir? R is a relation in the set of integers given by R that is A minus B is divisible five. बेटा Relation क्या बोल रहा है कि ए और बी का जो डिफरेंस है वो पांच से डिविजिबल होना चाहिए, यानी फाइव क्यू होना चाहिए। डिविजिबिलिटी की कंडीशन ये होती है कि फाइव मल्टीप्लाई सम क्वोशेंट होना चाहिए, फाइव मल्टीप्लाई सम क्वोशेंट क्यू होना चाहिए। चलिए रिफ्लेक्सिव की बात करते हैं। सर रिफ्लेक्सिव की बात करेंगे तो रिफ्लेक्सिव के अंदर हम लोग सेम एलिमेंट का डिफरेंस चेक करेंगे, a minus A. Sir a minus A zero होता है जिसे मैं फाइव मल्टीप्लाई जीरो लिख सकता हूं। हाँ सर लिख सकता हूं, तो ये ट्रू हो गया। ठीक है सर ट्रू हो गया। अच्छा इसमें इसमें देखो बेटा सिमेट्रिक एंड ट्रांजिटिव बोल रहा है, यानी ये ऑप्शन गलत हो जाता है। ठीक है, दूसरे में आते हैं सर सिमेट्री के केस में आते हैं। सिमेट्री के केस में आएंगे तो सर ए माइनस बी अगर हमारे पास पांच का मल्टीपल है तो हम कहेंगे कि सर b माइनस ए जो होगा वो माइनस के पांच क्यू हो जाएगा, लेकिन रहेगा तो वो भी पांच का मल्टीपल ही ना, तो सर ये भी ट्रू है, है ना, ये भी ट्रू है। सर सिमेट्रिक ट्रू हो रहा है, देखो इसने नॉट सिमेट्रिक बोला तो ये आंसर गलत है, इसने सिर्फ रिफ्लेक्सिव बोला तो ये आंसर गलत है, मैं आगे चेक नहीं करूंगा। Option number D is the right answer. खत्म सवाल, है ना सर, मैं आगे चेक नहीं करूंगा ना, तीनों ऑप्शन कट गए, चौथा ऑप्शन सही होगा बिल्कुल। चलो भाई चलो, बात समझ में आ गई होगी, आगे चलते हैं। अगला सवाल क्या कह रहा है सर? इस सेट में मुझे बोला गया one two three and relation on set P. Sir binary relation दिया गया है, तो मुझे रिफ्लेक्सिव चेक करने के लिए वन टू थ्री इन तीनों एलिमेंट्स का रिफ्लेक्सिव एलिमेंट चाहिए, नहीं वन वन है, टू टू है, थ्री थ्री है, तो सर रिफ्लेक्सिव तो है, रिफ्लेक्सिव है। देखो बेटा इतने नॉट रिफ्लेक्सिव बोला तो इसको काट दो।
ठीक है। नेक्स्ट सर सिमेट्री की बात करेंगे। सिमेट्री की बात ध्यान से देखना बेटा कि वन टू है तो वन टू का उल्टा टू वन है। सर वन थ्री है तो वन थ्री का उल्टा थ्री वन नहीं है, वन थ्री का उल्टा थ्री वन नहीं है, इसका मतलब सर ये सिमेट्री होल्ड नहीं कर रहा है। सिमेट्री होल्ड नहीं कर रहा है तो बेटा ये देखो सिमेट्री यहाँ पे बोल रहा है तो ये गलत है, यहाँ नॉट सिमेट्री बोला है और रिफ्लेक्सिव बोला है। सर अब ट्रांजिटिव चेक करना पड़ेगा, बस ट्रांजिटिव चेक करना पड़ेगा। ट्रांजिटिव को अगर चेक करेंगे मेरे दोस्त, ट्रांजिटिव को चेक करते हैं। चलिए ट्रांजिटिविटी के लिए मैं बोलूंगा कि सर ध्यान से देखना, वन टू है, टू थ्री है, सर वन थ्री भी है, काम कर रहा है सर, हाँ अभी तक तो कर रहा है। अब देखते हैं बेटा यहां से और ध्यान से देखते हैं कि सर यहां से अगर देखें टू वन है, है ना, टू वन है, वन थ्री है, लेकिन सर टू थ्री नहीं है। ये देखो टू थ्री भी है, टू थ्री भी है सर, ये टू थ्री भी आ रहा है, है ना। और किसी तरीके से फेल कर सकते हैं। चलो सभी नॉन इक्वल एलिमेंट्स की बात करते हैं। सर वन टू है, फिर हमारे पास टू थ्री है, तो क्या हमारे पास वन थ्री है? आप बोलोगे हाँ सर है, वन थ्री है, यानी यहाँ से फेल नहीं हो रहा है। फिर अगर मैं वन टू लेता हूं और टू वन लेता हूं तो क्या सर वन वन है? आप कहोगे हाँ सर वन वन है। टू वन लेता हूं और वन टू लेता हूं तो सर टू टू है, हाँ सर टू टू भी है हमारे पास, ठीक है। अच्छा सर अगर मैं यहाँ पर वन टू लेता हूं और टू थ्री तो ले चुका हूं मैं ऑलरेडी, वन थ्री लेता हूं और थ्री से बेटा कोई एलिमेंट की मैपिंग नहीं हो रही है, थ्री से अलग कोई एलिमेंट की मैपिंग नहीं हो रही है, तो ऑलमोस्ट सभी कुछ है, सभी कुछ है बेटा। यहाँ पर मेरे को ट्रांजिटिविटी फेल होते हुए नजर नहीं आ रही है, यानी ट्रांजिटिव पास कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, क्योंकि रिफ्लेक्सिव भी है, ट्रांजिटिव भी है, बट सिमेट्रिक फेल कर रहा था। So option number A is the correct answer, है ना। ये भी खत्म। चलें आगे चलते हैं सर। कितने सवाल रह गए भाई? दो और सवाल रह गए, बस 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 बस, दो और सवाल रह गए बच्चा, बस। ये कह रहा है a relation has the same father as over the set of children. अच्छा सर, मान लो किसी फैमिली के अंदर एक ही बच्चा है, तो उस बच्चे के पिता जो होंगे, दोनों, दोनों बच्चे अगर सेम लिए जाएं, देखो थोड़ा समझने में मुश्किल होगा इस कंडीशन को। मान लो जैसे वही स्पाइडरमैन वाला एग्जांपल लेते हैं, एक ही दुनिया में तीन तीन स्पाइडरमैन ले आए, तो ऐसे बेटा एक ही दुनिया में दोनों सेम बच्चों को ले आए, तो उन दोनों के पिता कौन होंगे? उन दोनों के पिता बेटा सेम फादर ही होंगे ना, उन दोनों के पिता जो होंगे सेम ही होंगे, सेम फादर से ही ओरिजिनेटेड होंगे। और अगर वो ऐसा है तो सर ये रिफ्लेक्सिव क्या हो रहा है? रिफ्लेक्सिव को टिक लगा रहा है सर, रिफ्लेक्सिव पे टिक लग रहा है। सर अगर ए और बी के फादर सेम है, ए और बी के फादर सेम है, तो क्या सर बी और ए के फादर भी सेम होंगे? हाँ सर, बी और ए के फादर भी सेम होंगे, दोनों भाई भाई हुए ना, दोनों एक ही पिता की औलाद होंगे, तो सिमेट्री भी हमारे पास क्या हो जाएगा सर, सेटिस्फाई कर रहा है। अब जरा ध्यान से देखिए सर, अगर ए और बी के पिता सेम है, अगर ए और बी के पिता सेम है और बी और सी के पिता भी सेम है, तो क्या सर ए और सी के पिता सेम होंगे, है ना? इसका आंसर तो यहां पर हमारे साथ बैठे हुए स्टूडियो इंचार्ज भी बता सकते हैं, बता सकते हैं?
हैं? ए और बी के पिता अगर सेम है और बी और सी के पिता सेम है तो क्या ए और सी के पिता सेम होंगे? दिए गए आंसर आ गया है, बिल्कुल ए और सी के पिता भी सेम है, यानी सर ये तीनों पे हाँ कर रहा है, रिफ्लेक्सिव भी हाँ कर रहा है, सिमेट्रिक भी हाँ कर रहा है और ट्रांजिटिव भी हाँ कर रहा है, यानी ये एक इक्विवेलेंस Relation बनेगा। तीनों में हाँ कर रहा है तो इक्विवेलेंस Relation. चलते हैं अगले सवाल और आज के सेशन के आखिरी सवाल की तरफ। देखिए इस क्वेश्चन में हमसे क्या बोला जा रहा है कि सर 3x प्लस फोर वाई बराबर फाइव होना चाहिए तभी x और y रिलेट करेंगे। तो एक काम करते हैं सर, जीरो और वन को यहां डालकर देखते हैं। Sir three into zero plus four into one क्या पांच के बराबर आता है? नहीं सर, नहीं बराबर आता है, तो इसे काट दो। सर वन डालते हैं, three into one plus four into one by two डालेंगे तो पांच के बराबर आता है। हाँ सर आता है, यानी ये हमारा टिक लगा दो। Sir three into two by three plus four into three by four पांच के बराबर आता है। आप बोलोगे हाँ सर आता है, इसे भी टिक लगा दो, यानी टू और थ्री हमारा सही जवाब होगा। टू और थ्री कहाँ है सर? ऑप्शन नंबर सी में है। Two and three is the correct answer. हो गया, हो गया। ये सारी चीजें थी बेटा, ये सारी चीजें थी जो कि हमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी मांगी जानी है, ठीक है, जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि Relation की डेफिनेशन को समझें, Cartesian Product को समझें, Relation के टाइप्स को ज्यादा डेप्थ में समझें, क्योंकि उसके ऊपर सबसे ज्यादा सवाल रिपीटेड थे। इनवर्स Relation में एक ही सवाल दिखा सर, Composition के अंदर भी एक ही सवाल दिखा सर। तो जो मेरे को दिखा, जैसा मैं पैटर्न दिख पा रहा हूं, मैं उसी पैटर्न के हिसाब से आप लोगों को ये चीज सलाह दूंगा कि आप बेटा टाइप्स ऑफ Relation के ऊपर ज्यादा फोकस करें और उनके क्वेश्चंस को एनालाइज ज्यादा करें, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि ये क्वेश्चन तो पीछे पूछे गए थे, पहले पूछे गए थे, अब कुछ नए तरीके का सवाल पूछ ले, लेकिन पूछने के चांसेस सबसे ज्यादा किसमें हैं? टाइप्स ऑफ relations के अंदर हैं। तो अगर ये बात सभी को समझ में आ गई है तो बेटा पूरा जोर लगा दो, ये सारी चीज रिवाइज करने के बाद ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। और इसी के साथ यहां पर हम लोग सेशन को खत्म करते हैं। लेता हूं मैं आप लोगों से विदा। तो आप लोग पढ़ते रहें, मस्त रहें और स्वस्थ रहें। मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद दोस्तों।